ओके लेट्स गो, स्टार्ट करते हैं, कॉन्सेंट्रेट करना अच्छे तरीके से, ध्यान देना, ठीक है। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट थिंग, कल का थोड़ा सा रिवाइज करेंगे, उसके बाद में बढ़ेंगे आगे। तो मित्रों, मेरे प्यारे देशवासियों, अबे हाँ तो बोलो। सो गुड मॉर्निंग एवरीवन, एक बार पूरा रिवाइज करेंगे, उसके बाद में आगे बढ़ेंगे, ठीक है। Let's go. Okay, first and foremost thing, yesterday हमने स्टार्ट किया था with the very basic concept, what do you exactly mean by, क्या बोले एक बार उसे, Law. तो मुझे एक बात बताओ, Law मतलब क्या होता है? एवी बनाया जाता है या सिचुएशन बेस्ड होता है? ओके, एग्जांपल्स बता सकते हो सिचुएशन बेस्ड Law के? सबसे पहला कौन सा था? भोपाल गैस ट्रेजेडी। दूसरा वाला डाउरी प्रोहिबिशन। तीसरा वाला prevention of terrorism activity. Clear है कंसेप्ट? फिर ये चीज होने के बाद में लास्ट बेंच बड़ा ध्यान देना, ये चीज होने के बाद में नेक्स्ट वाला सिचुएशन हमने देखा था कि भाई Law कितने फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड होता है। पहला वाला सब जन बोलेंगे। दूसरी बात, बुक बंद करो सब जन, बुक बंद। रिवाइज करते वक्त कोई भी बुक ओपन नहीं रखेगा, ठीक है। रिवाइज यहां पे अपना कंटेंट का होगा, ठीक है, पढ़ने का काम घर पे। सो, सबसे पहला कौन सा फैक्टर है? सेफ्टी। दूसरा कौन सा है? बेनिफिट। तीसरा not at the cost of others. और चौथा कौन सा? एथिक्स। इसमें से कौन से दो लिखने पड़ते हैं? सेफ्टी और बेनिफिट। कौन से दो अज्यूम्ड होते हैं? Not at the cost of others and ethics. ये पक्का है सबको? Okay, not at the cost of others मतलब दूसरों के कॉस्ट के ऊपर आपको सेफ्टी और आपको बेनिफिट मिलना नहीं चाहिए। और एथिक्स का मतलब जो सिचुएशनल एनालिसिस होता है उसके हिसाब से हमने डिसाइड करना है क्या सही है और क्या गलत है। ये चीज होने के बाद में तीसरी चीज हमने देखी थी कि बेसिकली Law बनाने के तरीके कितने हैं। पहले तो हमने ये देखना था कि Law बनाने के तरीके कितने हैं। तो कल हमने कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया खोला था, याद है सबको? हाँ है ना? कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में कितने आर्टिकल्स है बच्चों? 444। दुनिया का सबसे बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन है ना, हाँ है ना? ओके, 444 आर्टिकल में फ्रीडम ऑफ स्पीच का राइट कौन से आर्टिकल में है? आर्टिकल नंबर 19। इसको याद रखना, आगे काम में आने वाला है, ठीक है, कोर्स में। फिर उसके बाद में पार्लियामेंट Law बना सकता है, ये कहां लिखा है? 245। कौन सा आर्टिकल नंबर जोर से बोलो? 245। और कहां से Law बनाएगा पार्लियामेंट? 246। 246 में क्या लिखा हुआ है? तीन लिस्ट से बनाया जा सकता है। अच्छा, ये तीन लिस्ट कहां लिखी हुई है? शेड्यूल नंबर कौन सा बोले एक बार? 7। शेड्यूल 7 में तीन लिस्ट है। पहली लिस्ट कौन सी? यूनियन। दूसरी कौन सी? स्टेट। और तीसरी कौन सी? कॉन्करेंट। यूनियन लिस्ट के एंट्रीज 97, स्टेट लिस्ट में 66 और कॉन्करेंट लिस्ट में 47। कल एंड में हमने इसको करेक्ट किया था अगर आपको याद होगा तो। यस और नो? आज का लेक्चर हम शुरू करने वाले हैं with the process to pass the law, और आज का लेक्चर पूरा कंटेंट लेक्चर है, तोड़ फोड़ कंटेंट, दन दनादन कंटेंट ही कंटेंट, मर जाओगे इतना कंटेंट है। क्लियर है कंसेप्ट? तो पूरे लेक्चर में ध्यान रखना और खुद को जगाए रखना। खाना वाना खा के आए क्या? खाना खाए नशे डल के खाना खा के आए हो? मुंडे उंडे झटको, स्ट्रेट बैठो, कॉन्सेंट्रेट करना। आज का लेक्चर तुम्हारा गया तो बेटा आगे जितने भी Law पढ़ने वाले हैं उन सबका प्रोसेस गया। क्लियर है कंसेप्ट? एक बार थोड़ा सा रिवाइज कर ले वापस। यूनियन Law का एग्जांपल बताओ मुझे, कौन सा है? इनकम टैक्स एक्ट। दूसरा एग्जांपल कंपनीज एक्ट। कुछ याद आया सबको? हाँ है ना। स्टेट Law का एग्जांपल गुटखा, लिकर, और कॉन्करेंट Law का GST, good night sweet dream, take care क्या, goods and service tax act. Year कौन सा है उसका? 2017। इसमें मुझे पूछना था जीएसटी कॉन्करेंट Law क्यों है बच्चों? जीएसटी क्यों कॉन्करेंट Law है? क्योंकि अगर आप होटल में खाना खाए हो, होटल में खाना खाते हो ना, तो होटल में जब भी आपको बिल आता है तो उसके ऊपर दो चीजें लिखी रहती है, सीजीएसटी, एसजीएसटी। सीजीएसटी मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट को जाने वाला टैक्स, एसजीएसटी मतलब स्टेट। फिलहाल ये इक्वल है, मतलब ढाई परसेंट सीजीएसटी, ढाई परसेंट एसजीएसटी, ये इक्वल टैक्स है। लेकिन अगर हम बोले तो स्टेट गवर्नमेंट खुद का टैक्स जीएसटी का बढ़ा सकता है। तो जो Law सेंटर और स्टेट दोनों मिला के चलाते हैं, दोनों मिला के चलाते हैं, उसको हम कौन सा Law कहते हैं? बोले एक बार जोर से, कॉन्करेंट Law. जोर से बोलो कौन सा Law? कॉन्करेंट। आज का प्रोसेस शुरू करते हैं, बहुत ज्यादा कंटेंट है तो अच्छे से ध्यान देना, कल मस्ती मजाक, ठीक है? आज से कंटेंट शुरू, परेड शुरू। Ready, let's go. Are you ready? जोर से बोलो, are you ready? So first and foremost thing, how law is made in India. Law के तरीके हैं तीन, पर बनाने के तरीके सिर्फ दो है। Law है कैटेगरीज में कितने? तीन, यूनियन, स्टेट, कॉन्करेंट। लेकिन बनाने के तरीके कितने हैं? सिर्फ दो। और कतई कतई डिटेल डिस्कशन है, तो बहुत अच्छे से ध्यान देना, ये पूरा डिटेल डिस्कशन हम नियरली हमारे सिलेबस में चार लॉज पढ़ रहे हैं, companies act, contract act, negotiable instrument और जनरल क्लॉजेस एक्ट। याद है सबको? अगर हम चार लॉज पढ़ रहे हैं तो Law बनाने का तरीका भी पता होना चाहिए। और ये तो नहीं, अगर आप ओवरऑल पूरे सीए के सिलेबस में देखो तो आपको इनकम टैक्स है, जीएसटी है, CA Final लेवल पे आपको दस अलग-अलग लॉज पढ़ने हैं, उधर और दो तीन लॉज बढ़ जाएंगे, कोई साथ में सीएस कर रहा है तो उसको और पांच सात लॉज आ जाएंगे। क्लियर है कंसेप्ट? तो टोटल पूरे सीए के सिलेबस में तुम दस से पंद्रह Law तो कम से कम पढ़ते हो, ज्यादा ही, पंद्रह से ज्यादा ही। क्लियर है कंसेप्ट? तो ये पता जरूर होना चाहिए कि Law बनाने का प्रोसेस क्या है, इसके सिवा आगे बढ़ ही नहीं सकते। ठीक है। सो, सबसे पहला प्रोसेस होता है सेंट्रल प्रोसेस। सब जन जोर से बोलो, कौन सा प्रोसेस? सेंट्रल।
और दूसरा प्रोसेस होता है जिसे हम कहते हैं स्टेट प्रोसेस। कौन सा प्रोसेस? स्टेट। आपका जो यूनियन Law है, ऐसा Law जो पूरे इंडिया को जैसा का वैसा अप्लीकेबल होता है, और आपका जो कॉन्करेंट Law है, कौन सा Law बोले एक बार उसे? कॉन्करेंट। ये दोनों Law सेंट्रल प्रोसेस से गुजरते हैं। कौन से प्रोसेस से बोले एक बार उसे? सेंट्रल। और स्टेट प्रोसेस से सिर्फ स्टेट Law गुजरता है। कौन सा Law बोले एक बार? स्टेट। और कॉन्करेंट का रेफरेंस बाद में आता है स्टेट वालों को, अगर उनको कोई अमेंडमेंट वगैरह करना है तो। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? ये चीज को पक्का याद रखना। अब Law के अंदर कुछ प्रोसेस होती है, ठीक है। सबसे पहले Law का फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट स्टेप होता है कि आप बिल बनाओ। क्या बनाओ? बिल। बिल का मतलब होता है बच्चों ड्राफ्ट, ठीक है। बिल का मतलब क्या होता है? ड्राफ्ट। सर ये बिल कौन बना सकता है? ये ड्राफ्ट कौन बना सकता है? सर हम बना सकते हैं, आप बना सकते हो, हम सब बना सकते हैं क्या? अगर मैं आपको बोलूं, बहुत अच्छे से ध्यान देना, अगर मैं आपको बोलूं तो बिल कोई भी बना सकता है, आप मैं सब बना सकते हैं, पर हमारे बिल वहां चलेंगे नहीं। समझ में आ रहा है? हालांकि मैं एक दो एक्ट के नाम लेता हूं समझने के लिए, कंटेंट वाइज, ठीक है। राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट सुना है? इसका ड्राफ्ट किसने बनाया था पता है? अरविंद केजरीवाल। समझ में आ रहा है? लोकपाल बिल सुना है जिसके लिए अन्ना हजारे ने अनशन किया था, उसका ड्राफ्ट भी किसने बनाया था? अरविंद केजरीवाल। और तब अरविंद केजरीवाल कुछ भी नहीं था, अभी तो फिलहाल दिल्ली के चीफ मिनिस्टर है। कल ही इलेक्शन का रिजल्ट आया ना, तो फिलहाल आज, आज ही आया ना, I guess, yes no, तो दिल्ली के चीफ मिनिस्टर पक्का हो गया, यस नो। तो बेसिकली देखा जाए तो उन्होंने ड्राफ्ट बनाए थे दो बिल के, जब वो कुछ नहीं थे, जब वो सिर्फ आईएएस ऑफिसर वगैरह थे। तो बिल कोई भी बना सकता है, it is up to your political power कि आप उसको किस तरीके से रख सकते हो। एक तो तुम्हारी पॉलिटिकल पावर होनी चाहिए, नहीं तो साथ में अन्ना हजारे होनी चाहिए। कंसेप्ट समझ में आ रहा है? प्रेशर देने के लिए, क्लियर है कंसेप्ट? सो बिल, फिर ये बिल हमको प्रेजेंट करना पड़ता है बच्चों पार्लियामेंट में। पार्लियामेंट सुना है? लोकतंत्र का मंदिर, बोलो हाँ या ना? क्या होता है पार्लियामेंट? बताओ जरा, व्हाट इज पार्लियामेंट? एनीवन? मैं बताऊं? जहां माइक वाइक फेंक के मारते, चेयर वेयर फेंक के मारते, बम झगड़े चलते, दे धपा दब एक दूसरे को पीटते हैं, ये सुनो। दूसरा, जहां पे लोग नोटों के बंडल निकाल के घूस दिखाते हैं, ये मेरे को घूस दिया गया। तीसरा, जहां पप्पू सोता है। वैसे अच्छी बात है ये, सोया हुआ अच्छा है ना, नहीं तो हमारे युवाओं में इतनी ताकत है कि वो सिर्फ हिंदुस्तान को नहीं पूरे देश को बदल सकते हैं। अरे बोलो ना, आया ना, अभी अभी नया आया था, नया नया नवेला कोरा करकरीत गरम गरम, ये सुनो। या फिर ऐसी जगह जहां पे लोग मोबाइल के ऊपर क्या क्या वीडियो देखते हैं, छी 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 छी, हे भगवान, यस और नो। या तो फिर अनफॉर्चुनेट कि हम ऐसे लोगों से रन किए जा रहे हैं। क्लियर है आंसर? बट हम हमारे थीम से स्टिक रहते हैं, कंटेंट से, ठीक है। ऐसा नहीं होना चाहिए। हमारा थीम है सबसे पहला ड्राफ्टिंग। जो हम ड्राफ्ट बनाते हैं ना बच्चों, उसको कहा जाता है बिल। अब बहुत अच्छे से ध्यान देना, इसके अंदर कंटेंट शुरू। बिल होते हैं चार टाइप के, ये आपको कोई नहीं बताएगा, लेकिन अपन Law सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो अपने को पता होना चाहिए, क्योंकि नेक्स्ट टाइम हम जब Law खोलेंगे तो हमको पता होना चाहिए कि ये कौन सा बिल था। पहला बिल होता है constitutional amendment bill. Constitutional amendment bill. Any example of constitution amendment bill? Article 370 उड़ा है ना, जम्मू कश्मीर वाला, बोलो हाँ है ना। आर्टिकल 370 कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट था, उसको उड़ा दिया, तो ये कैसा बिल था? Constitutional amendment bill. Constitutional amendment bill को नॉर्मली, हर बार नहीं, नॉर्मली टू थर्ड मेजोरिटी के वोट लगते हैं। टू थर्ड मतलब 66%। कितना परसेंट बोले एक बार? 66%। आ जाओ बेटा। सो कितना मेजोरिटी लगता है बोले एक बार? टू थर्ड, जो क्या है? 66%। दूसरा होता है बेटा मनी बिल, या जिसको फाइनेंस बिल भी बोला जाता है। कौन सा बिल बोले एक बार उसे? Finance bill. जैसे अगर हम बोले इनकम टैक्स एक्ट, अभी फरवरी में 1 फरवरी को मैडम जी ने 2.5 घंटे का स्पीच दिया, मैंने सुना। अरे बोलो हाँ या ना। अभी तक के पूरे के पूरे हिस्ट्री के अंदर she is the only lady जिसने इतना लंबा स्पीच दिया है, ऐसा कहते हैं, ठीक है। तो that is a income tax act which is a money bill और अ फाइनेंस बिल। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको, हाँ है ना। और फिर तीसरी कैटेगरी आती है अदर बिल्स। कौन से बिल बोले एक बार उसे? Other bill. For example air pollution control law, water pollution control law, companies act. Companies act भी अदर बिल है, companies act is not a finance bill. Clear है कंसेप्ट सबको, हाँ है ना। तो चार तरीके के बिल है, उसमें से दो का नियरली मीनिंग सेम होता है। एक बार चारों बिल्स के नाम लो। पहला कौन सा है? कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल। दूसरा कौन सा? मनी बिल, जिसको और क्या बोला जा सकता है? फाइनेंस बिल। और तीसरा कौन सा होता है? अदर बिल। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको, हाँ है ना। जोर से बोलो ऐसा नो। अब ये बिल हम कहां रखते हैं बोले एक बार उसे? पार्लियामेंट। पार्लियामेंट में इन बिल का सिर्फ फर्स्ट रीडिंग होता है, पास नहीं होता, सीधा पास नहीं होता। मुझे एक बात बताओ, कल जाके मैंने तुम्हारे हाथ में नए ड्राफ्ट दे दिए सबको, सबको क्या दे दिए बोले एक बार उसे? नए ड्राफ्ट। और मैंने बोला बिना पढ़े पास कर लो, क्या आप पास कर पाओगे?
जोर से बोलो, बिना पढ़े आप पास कर पाओगे क्या? एवरीबॉडी टेल मी, क्या पास कर पाओगे? नहीं। तो इसको पढ़ने के लिए समय होना चाहिए। तो जब भी बिल पार्लियामेंट में रखते हैं तो उसका सिर्फ फर्स्ट रीडिंग होता है बच्चों। सब जन बोलो क्या होगा? First reading. What is meaning of first reading? कि भाई जो बिल रख रहा है वो पढ़ेगा। जैसे निर्मला सीतारामन मैम ने 1 फरवरी को रखा और पूरा बिल 2.5 घंटे तक पढ़ा। वो तो ऐसा कहते हैं उनकी तबीयत खराब हो गई इसलिए बचा हुआ और आधा घंटा पढ़ा ही नहीं बोले उन्होंने। 3 घंटे होते तो पूरी पिक्चर बन जाती थी। बोलो हाँ है ना। तो बेसिकली उन्होंने पढ़ा क्यों? क्योंकि सब जन उसके ऊपर अप्रूवल दे। ठीक है, सीधा मैंने बेयर टेक्स्ट दे दिया और आपको बोल दिया चलो पास करते हैं, नहीं हो सकता। फिर ये बिल रीड करने के बाद में इसके ऊपर इनपुट लिए जाते हैं पब्लिक से। पब्लिक मतलब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट से। किससे बोले एक बार से? मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, और कई बार देश के लोगों से। आपको पता है CA Inter के पहले सिलेबस था सीए आईपीसीसी, और सीए आईपीसीसी से CA Inter हुआ और 40% सिलेबस रिड्यूस किया गया। ये सुना है आपने? खुशी की बात है, स्माइल दो मेरे को, नहीं तो और तुम्हारे ब-, 25-30 लेक्चर बढ़ जाते थे। ठीक है, अब अगर CA Inter का सिलेबस चेंज हुआ, कल मैंने बोला था कि हमारा एक एक्ट है, उस एक्ट का नाम क्या था? Institute of Chartered Accountants of India Act. Year क्या है? 1949। आपको पता है आपका सिलेबस चेंज करना भी Institute of Chartered Accountant India Act का अमेंडमेंट है। यही इस एक्ट का क्या है? अमेंडमेंट। और आपको बताऊं वो भी इसी तरीके से पास होता है। सर सच्ची, मतलब हमारा सिलेबस वहां डिसाइड होता है? कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना, वो भी इसी तरीके से पास होगा। तो इनपुट फ्रॉम पब्लिक लिए जाते हैं। जब हमारा सिलेबस चेंज हुआ तो पूरे सीए फ्रेटर्निटी से इनपुट लिए गए कि भाई इनका सिलेबस क्या होना चाहिए। क्लियर है? लेकिन पब्लिक पागल है, पब्लिक कुछ भी कमेंट करती है। इधर पूछा उन्होंने मनी बिल पास होना चाहिए क्या, सोनम गुप्ता बेवफा है। तो ये पब्लिक के जो कमेंट्स है इसको फिल्टर करना जरूरी है या नहीं है? जोर से बोलो ऐसा ना। तो इसको फिल्टर करने के लिए हम लगाते हैं बेटा कमेटी, जिसे कहते हैं स्टैंडिंग कमेटी। कौन सी कमेटी बोले एक बार? Standing. Technical practical knowledge, line पे रहना सब जन। कंपनीज एक्ट 2013 बनाने के लिए हमको 3 कमिटीज का गठन करना पड़ा था। कितने कमिटीज का? 3। बहुत कंटेंट है आज। सबसे पहली कमेटी थी सर जे जे ईरानी कमेटी। ये जो आपने नाम है शायद नहीं सुना होगा। टाटास के साथ में अगर कोई बहुत बड़े इन्वेस्टर है तो वो है सर जे जे ईरानी। इंडिया के कॉर्पोरेट गवर्नेंस और इथिकल बिजनेस के सबसे बड़े कंटेंडिंग लीडर। ये ओपन मार्केट में किसी के सामने नहीं आए बिकॉज ये स्ट्रेट अवे कंज्यूमर प्रोडक्ट्स के इंडस्ट्री में नहीं है। पर सर जे जे ईरानी, आप इसको सर्च करोगे तो आपको बहुत अच्छा नॉलेज मिलेगा इनके बारे में। दूसरी एक कमेटी बनाई गई थी नारायण मूर्ति कमेटी, सुना है? बोलो हाँ है ना? One of my favourite person. ठीक है, 10,000 रुपए से इंफोसिस शुरू किया था, 10,000 rupees 1983। It is a second largest software company in India, first largest TCS. इसलिए अभी नारायण मूर्ति जी रतन टाटा जी के पैर पड़े थे।
देखा नहीं देखा आपने? हाँ है ना। सो नारायण मूर्ति दस हजार से कंपनी शुरू की थी, multi billion dollar industry. Third is Kumar Mangalam Birla committee, सुना है? Who is Kumar Mangalam Birla? Aditya Birla group के chairman. Do you know this? He is also chartered accountant. Kumar Mangalam Birla is also a chartered accountant. CA करने के बाद उन्होंने आदित्य बिरला ग्रुप की चेयरमैनशिप ली। ठीक है, तीन कमिटीज का गठन किया गया था एक Law को फिल्टर करने के लिए, दैट इज कंपनीज एक्ट 2013। मैं ये कमेटी क्यों बोल रहा हूं? बिकॉज जब हम कंपनीज एक्ट पढ़ेंगे तो इन्हीं कमेटी के रिकमेंडेशंस पढ़ने वाले हैं कि भाई ये प्रोविजन इस कमेटी के रिकमेंडेशन से बना हुआ है। कंसेप्ट समझ में आ रहा है? तो ये आपके दिमाग में फिट होना चाहिए कि कौन सी कमेटी ने क्या बोला था और क्यों इंप्लीमेंट किया गया। क्लियर है? सो स्टैंडिंग कमिटीज को पुट किया जाएगा। स्टैंडिंग कमिटीज ने एक बार Law फिल्टर कर लिया, देखो रीडिंग हो गया, डिस्कशन हो गया, और जो फिल्टर लगाने थे वो फिल्टर भी लगा लिए। अब मुझे बताओ ये Law पास कर सकते क्या? प्रेसिडेंट के पास तो बाद में जाएगा, अभी तो पार्लियामेंट ने भी अप्रूव नहीं किया है, पार्लियामेंट ने सिर्फ रीड किया है। पहले वोटिंग होना चाहिए ना, वोटिंग कौन तुमने डिस्कस किया हो, समझ में आ रहा है? तो अब ये Law कहां जाएगा वोटिंग के लिए? वापस कहां आएगा? पार्लियामेंट। पर इस बार पार्लियामेंट पे टूट के आएगा। दो डिफरेंट हाउसेस में पार्लियामेंट के पेश किया जाता है Law को, एक है लोकसभा और दूसरा कौन सा है? राज्यसभा। पता है सबको लोकसभा को इंग्लिश में क्या कहते हैं? इंग्लिश एनीवन? हिस्ट्री से भी इंग्लिश में पढ़ा होगा किसी ने बचपन में तो। House of people HOP, and Rajya Sabha को स्टेट काउंसिल्स, तो हाउस ऑफ स्टेट काउंसिल। क्या होता है लोकसभा? हम्म, बोलो, व्हाट इज लोकसभा? लोकसभा में कौन बैठता है? एमपीज और एमएलएज। एमपीज और एमएलए कहां बैठते हैं? राज्यसभा में। नहीं, ओके, अगर आप देख रहे हो तो लास्ट वाले स्लाइड से लेके इस स्लाइड तक एक साइड में प्रोसेस चल रही है जो स्टेट Law पास करने की है। अभी तक के कॉमन स्टेप्स थे, स्टेट Law में भी बिल बनता है और स्टेट Law में तीन टाइप के बिल बनते हैं, money bill, finance bill and other bill. आपका गुटखा बंदी, दारू बंदी, it is a part of other bill. ठीक है, स्टेट के अंदर लॉटरी चलेगी नहीं चलेगी, फाइनेंस बिल। स्टेट के अंदर रेवेन्यू, वैट, जीएसटी, सीजीएसटी कैसे लगाना चाहिए, फाइनेंस बिल। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना। फिर स्टेट के विधानसभा में ही स्टेट लेजिस्लेचर में ही, जैसे इधर पार्लियामेंट है इधर स्टेट लेजिस्लेचर में इसको प्रेजेंट किया जाता है फर्स्ट रीडिंग के लिए। फिर स्टेट लेजिस्लेचर में फर्स्ट रीडिंग, स्टेट लेजिस्लेचर में डिस्कशन और स्टेट की कमिटीज बनाई जाती है। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना। फिर ये Law स्टेट लेजिस्लेचर में वापस आता है। स्टेट लेजिस्लेचर के भी दो हाउस, जैसे पार्लियामेंट के दो हाउस होते हैं, हाउस ऑफ पीपल और हाउस ऑफ स्टेट काउंसिल, वैसे स्टेट लेजिस्लेचर के भी दो हाउस होते हैं, state legislative assembly, state legislative assembly. ये क्या होता है? विधानसभा सुना है? जोर से बोलो, विधानसभा सुना है? State legislative assembly is a Vidhan Sabha. And then होता है स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल। राज्यसभा नहीं, राज्यसभा हो गया नहीं, इधर रहिए, क्या है ये राज्यसभा है? विधानसभा, विधान परिषद। कुछ याद आया? हाँ सर, हिस्ट्री के टीचर ने पढ़ाया था। बोलो हाँ है ना। तो ये क्या होता है बोले एक बार, विधान परिषद। अब दोनों में डिफरेंस क्या है? लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, विधान परिषद, कि, कि, किसने बनाया ये चक्कर? तो लोकसभा मतलब मित्रों, मेरे प्यारे भाई और उनकी बहनों, जो मोदी जी को आपने चुना था वो लोकसभा और राज्यसभा मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट होते हैं। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? अरे बोलो ना, हाँ है ना। आणि देशात नरेंद्र तर राज्यात थे। मी पुन्हा येणार, मी पुन्हा येणार, मी पुन्हा येणार। सुना है? हाँ है ना। पण मी आलो आणि तीन दिवसात गेलो। बोलो हाँ है ना। महाराष्ट्र का इलेक्शन तो इस बार तो ऐसे फुल डे टाइम पास था, फुल डे। सवेरे कोई और चीफ मिनिस्टर, शाम को कोई और। उप मुख्यमंत्री तो हवा में ही था, उसको पता ही नहीं था कि वो उप मुख्यमंत्री है या नहीं है। और जो मुख्यमंत्री था उसको पता ही नहीं है वो खुद बनने वाला या कोई और बनाने वाला है। अरे हाँ है ना। अब बेसिकली देखा जाए तो ऐसा किसी स्टेट इलेक्शन में नहीं होता, पर प्रॉब्लम ये हो गया कि जिनको स्पष्ट बहुमत मिला और उन्होंने जिनके साथ अलायंस किया, बीजेपी और शिवसेना, वो फट गए। शिवसेना वो उधर दो लोगों के साथ चली गई और बोले हम हमारी सरकार बनाएंगे। क्लियर है? आणि मी पुन्हा नाही येणार, मी नाही येणार, मी कधीच नाही येणार। समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना। जोर से बोलो। तो अभी यहां उद्धव ठाकरे है, राइट? बोलो यस ना। तो बेसिकली अगर देखा जाए तो this is a central government, Modi ji वाली सरकार जो आपने इलेक्शन में चुनवाई थी, और उसके बाद में आपने जो उद्धव ठाकरे वाली सरकार चुनी, that is a state legislature. So Lok Sabha, Rajya Sabha, Vidhan Sabha, Vidhan Parishad. Clear है कंसेप्ट सबको? हाँ है ना। आइडिया क्लियर है मैं क्या कह रहा हूं? अब बहुत अच्छे से सुनना, मैं वापस इसको पुट कर रहा हूं। अब ये थोड़ा सा डिटेल्ड मैटर है, डिटेल्ड। हाँ मुंडे मुंडे चटको, स्ट्रेट बैठो। अब यहाँ नंबर्स का गेम है पूरा। अगर तुमको सीखना है Law कैसे बनाते हैं तो नंबरों में घुसना जरूरी है, ठीक है। आर यू रेडी? बोलो हाँ है ना। साइड वाले को दो एक कान के नीचे पशाक दो, कंपलसरी है, अटेम्प्ट की कसम, हाँ उसकी कसम, वैलेंटाइंस डे आ रहा है उसकी कसम दे दी, मेरे को मत बोलना फिर क्या हो गया तो, ठीक है। आगे सब जन जाग रहे हैं पक्का? ये टेक्निकल है बच्चों, ये टेक्निकल है। अंडमान निकोबार बोलो हाय जोर से, हाथ ऊपर करके हाय करो। इधर जम्मू कश्मीर बोलो है, Madhya Pradesh, Gujarat. Okay everybody ready, yes और नो? पक्का श्योर, यस और नो? अब ये चीजें खतरनाक होगी। वापस लिख रहा हूं, house of people, house of state councils, Hindi नाम अवॉइड करो थोड़े से, एग्जाम में हिंदी नाम नहीं लिख सकते, क्लियर है? सो हाउस ऑफ पीपल और हाउस ऑफ क्या बोले एक बार से स्टेट काउंसिल। लोकसभा में जो बैठते हैं उन्हें हम कहते हैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, एमपीज। इनको हिंदी में कहा जाता है, मैं लिखूंगा लेकिन अवॉइड करना, खासदार। कौन बोले एक बार उसे? खासदार। आपने शायद सुना होगा वो आदमी खासदार है। क्लियर है आंसर? स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली, इसके अंदर जो बैठते हैं वो होते हैं MLAs, member of legislative assembly, जिनको हिंदी में क्या कहते हैं? आमदार, जिनको हिंदी में और एक नाम है विधायक। चाचा विधायक है हमारे, समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? सो ये खासदार और इधर कौन बोले एक बार? आमदार। पूरे देश में आज के डेट में मैक्सिमम नंबर ऑफ खासदार होते हैं 545। मैक्सिमम सारखं येणं जाणं नको करू। मैक्सिमम नंबर ऑफ खासदार कितने होते हैं बोले एक बार जोर से? 545। जोर से बोलो कितने होते हैं? 545। इनका इलेक्शन होता है। आपने जब मोदी जी को वोट दिया और इस बार 305 से ज्यादा सीटें मोदी जी की आई थी, मतलब बीजेपी की सिर्फ, और अलाइड फोर्सेस की एडिशनल सीटें आई थी, टोटल नंबर कुछ 350 के आसपास था। इलेक्शन फॉलो किया था सबने? नहीं किया तो कोई दिक्कत नहीं, मैं डाटा बता रहा हूं, सिर्फ सुनना, ठीक है। 545 मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट में से अगर आपको सेंट्रल गवर्नमेंट प्रस्थापित करनी है तो आपको क्लियर वोट लगते हैं 272 जो है मेजोरिटी। सर बोलो, सर बोलो, अच्छा से टोन में जोर से बोलो। सर तुम बोल रहे हो मेजोरिटी इन 545 का मेजोरिटी 272 बोल रहे हो, हम पागल दिखते? 273 होना चाहिए ना बेटा ना। हम्म। टू फाइव फोर फाइव में से एक्चुअल मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट होते हैं 543 और दो लोग होते हैं एंग्लो इंडियन मेंबर्स।
जो इलेक्ट किए जाते हैं प्रेसिडेंट से। कौन इलेक्ट करता है बोले एक बार उसे? President. What is Anglo Indian? कुछ देश के स्पेसिफिक ट्राइब, जाति, जमाती जिनके रिप्रेजेंटेशंस के लिए प्रेसिडेंट को अप्रूवल लेना पड़ता है, तो वो दो लोग, मतलब एक्चुअल एमपी कितने सिलेक्ट हो रहे हैं? 543, जिसमें से अगर मैं मेजोरिटी निकालूं तो कितना आएगा? 272। ये 272 तुम्हारे रग रग में दौड़ना चाहिए, मरने के बाद भी, जलने के बाद भी, कब्र के अंदर भी तुमको याद रहना चाहिए, क्योंकि हमारा Law जो पास होता है वो इस 272 की वजह से पास होता है। इंडिया का Law ये 272 लोग हां बोलेंगे तो पास होगा। इसीलिए तुम पार्टी जब बनाते हो और तुम्हारे पार्टी में स्पष्ट बहुमत अगर है, मतलब 272 के ऊपर एमपी की सीटें हैं, तो तुम देश को बहुत अच्छे से चला सकते हो। क्यों? क्योंकि Law भी तुम ही बनाने वाले हो और 272 लोग तुम्हारी है जो उस Law के लिए हां बोलेंगे तो Law बन जाएगा। इसलिए आर्टिकल नंबर 370 जब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का निकाला ना, तो हमारे पास 350 सीटें थी जो 66% के आसपास थी, तो उसको पास करने के लिए समय नहीं लगा, रप करके पास हो गया। लास्ट पार्लियामेंट के जितने भी सेशंस हुए थे 120% प्रोडक्टिविटी के ऊपर हुए थे, 35 दिन के अंदर 42 लॉस पास करने की कोशिश की गई है। ये आज तक के इंडिया के हिस्ट्री में कभी नहीं हुआ। ऐसा नहीं कि मैं बीजे का, बीजेपी का बहुत सपोर्टर हूं, लेकिन मेरे को यह समझ में आता है कोई कुछ नहीं कर रहा है और कोई कुछ कर रहा है तो करने वाला कभी भी अच्छा है। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? नहीं, गलतियां तो होगी और हर के किसी के पक्ष में कुछ होगा, हर किसी के विपक्ष में कुछ होगा। इसका मतलब क्या करना छोड़ दे? कंसेप्ट समझ में? जहां गलतियां वहां है। जैसे प्रधानमंत्री जी टूर पे ही रहते हैं, प्रधानमंत्री जी जो फेंकते हैं वो थोड़ा कम फेंकना चाहिए, वैसे फेंकता हर पॉलिटिशियन है। क्लियर है कंसेप्ट? बट अपोजिशन भी स्ट्रांग होना चाहिए तो कंट्री बहुत अच्छे से चलेगा। तो दो नहीं, मैं समझ गया <laughs> नहीं है स्ट्रांग, ठीक है। सो बेसिकली देखा जाए तो 272 लोग क्यों जरूरी है? 272 मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट इसलिए जरूरी है क्योंकि अगर आपके दो सौ बहत्तर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट खुद के हैं, 272 मेंबर ऑफ पार्लियामेंट आपके खुद के हैं, तो जब Law ये पार्लियामेंट में रखा जाएगा दूसरे सेकंड पास होकर बाहर निकल जाएगा। मतलब आपको पता है इस Law के लिए जो स्पीकर रहता है पार्लियामेंट का, वो वोट करने के लिए भी नहीं बोलता, वो सिर्फ ये बोलता है हाथ रेज करो जिसको पास करना है, क्योंकि उनको दिखता है कि बीजेपी के ये पूरे आधे लोग बैठे हुए हैं, तो अब हाथ वोट करने में समय क्यों बर्बाद करे? तो स्पीकर क्या बोलता है, those who are with the bill please hold, तो सब बजाते हैं धड़ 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 धड़, विच मींस कि भाई मेजोरिटी ने हां बोल दिया। क्लियर है? नहीं तो फिर इलेक्ट्रॉनिक बैलॉट के ऊपर जाना पड़ता है, और वो पार्लियामेंट में आपने देखा सामने रेड कलर में एक साइन बोर्ड लगा रहता है। लेकिन मैक्सिमम बिल आजकल फटाफट इसलिए पास हो रहे हैं बिकॉज स्पष्ट बहुमत वाली सरकार है। इसमें भी टेक्निकलिटी लेवल 2 अच्छे से सुनना। भारत में हालांकि किसी में कंट्री भी देखो नॉर्मली ऐसा ही सिचुएशन होता है। दो मेन पार्टीज है, Congress and BJP. There is one concept called NDA and there is one concept called UPA. NDA मतलब नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस। सब जन एक बार बोलो क्या है? National Democratic Alliance, which means Bharatiya Janata Party plus all allied regional party, जैसे महाराष्ट्र के लिए था बीजेपी प्लस शिवसेना था, मतलब लोकसभा में भी था। जब शिवसेना ने बैकअप निकाल लिया तो जितने भी शिवसेना के मिनिस्टर्स थे उन सबको रिजिग्नेशन देना पड़ा सेंट्रल गवर्नमेंट से। क्लियर है कंसेप्ट सबको? हाँ है ना। यूपीए यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस, सब जन बोलो क्या है? एक और बार क्या है? और एनडीए मतलब क्या था? National democratic alliance. UPA मतलब बेटा Congress government plus regional allied party, जैसे महाराष्ट्र के लिए कांग्रेस और राष्ट्रीय साहेबांचे साहेबांचे बारह, अरे बोलो ना हाँ ना। सो कांग्रेस प्लस कौन बोले एक बार? राष्ट्रवादी कांग्रेस। आइडिया क्लियर है मैं क्या कह रहा हूं? तो एनडीए के 545 में से लास्ट इलेक्शन में 350 के पास सीट थे, इसीलिए एनडीए बहुत ताकत से Law बना सकता है। अब समझ में आया? Everybody is clear with this? हर बंदा क्लियर है इससे। अगले इलेक्शन में वोट करो तो दिमाग में रख के वोट करना। 18 साल के ऊपर हो क्या? अरे बोलो ना, ना। 21 साल लगते हो उसके लिए, इतनी जल्दी मत करना, ठीक है? आ, पता है नहीं है? नहीं पता है? 18 साल के ऊपर बियर पी सकते, 21 साल के ऊपर विस्की पी सकते, स्मॉल मिलाते जाओ, ध्यान आपने क्या कोर्स। हाँ आगे। सो बेसिकली अगर देखा जाए तो 545 मेंबर्स में से कितने चाहिए बोले एक बार? 272। ये सिंपल इक्वेशन याद रखना। इसीलिए, इसीलिए और टेक्निकलिटी सुनोगे, दम है? टेक्निकलिटी सुनोगे और दम है, पक्का है तो बोलो जोर से बताओ सर। पूरे इलेक्शन जब सेंट्रल गवर्नमेंट के होते हैं ना, सब बड़े बड़े प्लानर, आप क्रोनोलॉजिकली समझिए, कोई बात है हम जान दे देंगे इसके लिए, तो क्रोनोलॉजिकली समझे, जो बड़े बड़े प्लानर है वो सब जाके यूपी में बैठते हैं, उत्तर प्रदेश। क्यों? 545 सीट्स पूरे सद्दो तीस, थर्टी सेवन स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में कुछ ऐसे डिवाइड की है कि उनकी पॉपुलेशन के हिसाब से। यूपी में से बहती है गंगा, तो इंडिया की मैक्सिमम पॉपुलेशन कहां पे है? यूपी। आप अगर कभी भी देखो ना तो पहले से सिविलाइजेशन ऐसे डेवलप हुए हैं कि जहां नदी वहां पॉपुलेशन, और इंडिया की सबसे बड़ी नदी क्या है? यूपी, इसलिए सबसे ज्यादा बड़ी पॉपुलेशन गंगा के पास, सॉरी सबसे बड़ी नदी है गंगा, इसलिए सबसे बड़ी पॉपुलेशन यूपी में। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? तो इसीलिए मैं अभी आपको प्रैक्टिकली दिखाना चाहूंगा। See this, these are the seats held by each state. ठीक है, अगर आप चार स्टेट्स को कवर कर लो ना, बाकायदा चार स्टेट्स को, तो तुम्हारा इलेक्शन जीतना कोई रोक नहीं सकता। बिहार देखो, टोटल 40 सीट्स, ठीक है, विच इज सब्सटेंशियल, मतलब ओवरऑल का नियरली 10% के आसपास है। उसके बाद में आप थोड़ा सा नीचे और महाराष्ट्र देखो, टोटल 48 सीट्स, मतलब हम 10% तो इधर है मजा। और दूसरा, इंडिया का फाइनेंशियल कैपिटल महाराष्ट्र में है, तो महाराष्ट्र को सेंट्रल गवर्नमेंट इलेक्शन में हारना मतलब ये खतरे से खाली नहीं है। तीसरा अगर हम देखें तो हेयर इट इज 42 सीट्स के साथ में कौन है? वेस्ट बंगाल, दीदी ममता दीदी, ममता दीदी, बोलो हाँ है ना। And then there is Uttar Pradesh 80 seats. समझा अब यूपी में क्यों ठिया बांध के रहते हैं अमित शाह जी है ना, क्रोनोलॉजिकली यूपी में तंबू गाड़ के मैं इधर ही रहूंगा इलेक्शन में, मैं किधर नहीं जाऊंगा, मेरे को 80 के 80 चाहिए मतलब चाहिए, ऐसा वाला सीन होता है। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना। अब अब तुम सोचो, ये 80, ये 42, वो उधर 45 और 40, हो गई सरकार। बचो इधर उसे दो तीन दो तीन तो आ ही जाते हैं, या तो हमने चार स्टेट में कवर मार लिया, क्लियर है। अगर बचो हुए स्टेट दो दो भी दे दे तो भी हमारी स्पष्ट बहुमत वाली सरकार निकल जाएगी। एंड दैट इज वाई हर इलेक्शन में ये चार पांच स्टेट टोटली कॉन्सेंट्रेटेड होते हैं, टोटली। इनको हारना खतरे से खाली नहीं है, क्योंकि अगर तुम्हारे यूपी हाथ से निकल गया 20% वोट तो वैसे ही चले गए। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना। तो ये चीज को बड़े अच्छे तरीके से याद रखना। आइडिया क्लियर है मैं क्या कह रहा हूं? So this is very important. मैं तुमको Law पास करने का पूरा कच्चा चिट्ठा बता रहा हूं, इंक्लूडिंग स्टेट। अब आते हैं दूसरे पार्ट पे। लोकसभा हो गया, राज्यसभा बाकी है, राज्यसभा बाकी है ना, बोलो हाँ है ना। सो आते हैं राज्यसभा पे। House of state council, Rajya Sabha, total maximum number of members allowed are 250, but फिलहाल जितने हैं वो है 245, क्योंकि मैक्सिमम 250 है, फिलहाल 245 है। ठीक है, आप 250 तक रख सकते हो, पर फिलहाल 245 ही काम कर रहे हैं, जिसमें से 233 मतलब जो मैक्सिमम जा सकता है 238 तक, बिकॉज 250 है ना, तो 233, तो मैक्सिमम 238 तक ये डिजिट जा सकता है मैक्स। ये 233, 238 सिलेक्ट किए जाते हैं एमएलए के थ्रू।
ओ, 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 ओ। सिग्नल पकड़ना चाहिए ना पहले, मैं क्या बोल रहा हूं तुम क्या बोल रहे हो। सो 233 या मैक्सिमम 238 ये सिलेक्ट किए जाते हैं एमएलएस के थ्रू। मतलब तुमने उद्धव ठाकरे जो इस इलेक्शन में मुख्यमंत्री बने उसमें तुमने जिनको वोट दिया वो लोग इन 233, 238 को सिलेक्ट करते हैं। फिर बोलता हूं, फिर से अगेन रिवाइज, उद्धव ठाकरे जिस इलेक्शन में जीते उसमें तुमने जिनको वोट किया, जो यहां पे स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली विधानसभा में बैठे हैं, जो चीफ मिनिस्टर वाले लोग हैं, प्राइम मिनिस्टर वाले नहीं, चीफ मिनिस्टर वाले लोग हैं, वो इन 233, 238 को सिलेक्ट करते हैं, क्योंकि ये स्टेट काउंसिल है, मतलब हर स्टेट के रिप्रेजेंटेटिव यहां पे आ रहे हैं। अब स्टेट के रिप्रेजेंटेटिव आएंगे तो स्टेट सिलेक्ट करेगी या सेंटर सिलेक्ट करेगी? और स्टेट सिलेक्ट करेगी तो स्टेट में कौन बैठे हैं? एमएलएस। ला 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 ला। इसलिए बोलते हैं भारत का लोकतंत्र दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है। पॉपुलेशन की वजह से नहीं, कॉम्प्लेक्सिटी की वजह से। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? जोर से बोलो ऐसा ना। सो ये एमएलए सिलेक्ट करते हैं हाउस ऑफ स्टेट काउंसिल के मेंबर को, वो भी 233, मैक्सिमम 238, पर 12 फिर भी बच गए। ये कौन सिलेक्ट करता है सर? ये सिलेक्ट करता है president. Who is president of India बच्चों? मेरे देश के आजाद नागरिकों, हु इज प्रेसिडेंट? जोर से बोलो। आपको सिविक्स में से कुछ पता होगा नहीं पता होगा, एक चीज जरूर पता होगा, भारत के पहले नागरिक को राष्ट्रपति कहा जाता, ये तो पक्का पता है ना। तो ये प्रेसिडेंट सिलेक्ट करेंगे। और आपको पता है प्रधानमंत्री के दामन पे दाग चलता है, प्रधानमंत्री जेल में गया हुआ भी चलता है, प्रधानमंत्री मार खाया हुआ भी चलता है, प्रधानमंत्री को पूरे व्यसन हो सकते हैं, लेकिन राष्ट्रपति राष्ट्र का पति है, राष्ट्रपति किसी भी तरीके से उसके दामन पे दाग नहीं होना चाहिए। Clean personality, not even a show cause notice, not even a assessment notice of tax. अगर उसके ऊपर शो कॉज नोटिस भी है, फॉर एग्जांपल उन्होंने कुछ भी नहीं किया, फिर भी डिपार्टमेंट ने उनको एक लव लेटर भेज दिया, पढ़ लो, तो भी वो राष्ट्रपति नहीं बन सकते। इतना क्लीन कैरेक्टर। समझ में आ रहा है? इसके पहले राष्ट्रपति कौन थे? प्रणब मुखर्जी, पूरा क्लीन कैरेक्टर। उसके पहले प्रतिभाताई पाटिल। प्रतिभाताई पाटिल कहां से पता है? अमरावती, जहां से मैं हूं। मैं प्रतिभाताई पाटिल को पर्सनली जानता हूं, यह अलग बात है वो मेरे को नहीं जानते।
सो बेसिकली अगर देखा जाए, नहीं उनको जानते मतलब महाराष्ट्र में अमरावती में उनका जो कॉलेज है, हम उनके कॉलेज से सीखे तो उनके जो बेटे हैं वो वहां पे एमएलए है, ठीक है, राव साहिब शेखावत, ठीक है। तो इस वजह से अब अमरावती उसी वजह से डेवलप हुआ। जिस दिन वो राष्ट्रपति बने अमरावती का पूरा चेहरा मोहरा चेंज हो गया, रेलवे स्टेशन खड़ा हो गया। रेलवे स्टेशन, हाँ, इमेजिन हम बढ़ने दूसरे गांव में जाते थे रेलवे पकड़ने के लिए। वैसे अमरावती मेट्रो सिटी है, बात अलग, ज्यादा नहीं बोलेंगे आगे। हाँ, सो बारह लोग कौन सिलेक्ट करता है बोले एक बार जोर से? प्रेसिडेंट। जोर से बोलो, कौन सिलेक्ट करता है? प्रेसिडेंट। और ये बारह कहां से आते हैं? अलग अलग हॉबीज से आते हैं। तुम्हारी हॉबी क्या है? क्रिकेट। क्रिकेट हॉबी है? Sachin Tendulkar ji, member of Rajya Sabha है नहीं है? बोलो, तुम्हारी हॉबी बनना है तुम्हें? वैसे उसे बनना है। क्या हॉबी है बेटा? पिक्चर देखना, वो भी जूम करके। उसके लिए नहीं मिलेगा बेटा, डोंट वरी। हाँ, गेमिंग, गेमिंग हॉबी के लिए मुश्किल है थोड़ा सा, ठीक है। जावेद अख्तर सुना है? Javed Akhtar lyricist, member of Rajya Sabha, समझ में आ रहा है? Vijay Mallya member of Rajya Sabha, yes. और मेंबर ऑफ राज्यसभा था इसलिए किंगफिशर एयरलाइंस को थोड़ी देर तक चला पाया। आपको पता है विजय माल्या जब मेंबर ऑफ राज्यसभा था, खुद के पावर का ऐसा यूटिलाइजेशन किया, एयर इंडिया इंडियन एयरलाइन दोनों को मर्ज कर दिया, कॉम्पिटिटर खत्म। एयर इंडिया इंडियन एयरलाइन के जो पीक पीरियड के स्लॉट्स थे एयरलाइन के, वो सब किंगफिशर को दे दिए। फॉर एग्जाम्पल, तुमको अगर आज दिल्ली जाके काम करके आना है, तुम सवेरे का फ्लाइट पकड़ोगे, दो घंटे में पहुंचोगे, छह घंटे काम करोगे, शाम का फ्लाइट पकड़ोगे, पुणे वापस आओगे। विजय माल्या ने टाइमिंग ही चेंज कर दिए। एयर इंडिया का फ्लाइट दोपहर को दो बजे और रात को बारह बजे, किंगफिशर सवेरे शाम को। पर प्रॉब्लम यह था, विजय माल्या फॉलो कर रहा था Virgin Airlines, Branson, Richard Branson सुना है? वो उसी का फॉलोअर है, उसकी पूरी स्टाइल वैसी है। तुम रिचर्ड ब्रांसन देख लो, तुमको विजय माल्या का थोड़ा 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 थोड़ा, मतलब वो रिचर्ड ब्रांसन अच्छा वाला रिचर्ड ब्रांसन, सस्ता वाला रिचर्ड ब्रांसन विजय माल्या। कंसेप्ट समझ में आ रहा है? वर्जिन एयरलाइंस आपने शायद सुना होगा, यस और नो? तो बेसिकली अगर देखा जाए तो विजय माल्या उसी को कॉपी कर रहा था, पर इंडिया में विजय माल्या भूल भूल गया एक चीज कि इंडिया में एयरलाइन ये लग्जरी नहीं चल सकता। जिस टिकट के लिए आप यहां पे दो से मैक्सिमम तीन हजार देते हो दिल्ली जाने के लिए, विजय माल्या उसके लिए सात हजार लेता था। अब एयर होस्टेस को देखने को कोई सात हजार देगा? बोलो हाँ है ना, ऑफ कोर्स नहीं देगा। हाँ, शौकीन लग रहे हो। ओके, सो ये 12 लोग इंक्लूडिंग विजय माल्या ये प्रेसिडेंट सिलेक्ट करता है। कौन सिलेक्ट करता है? प्रेसिडेंट। अलग-अलग हॉबीज से, क्रिकेट बोलो, बॉलीवुड बोलो, अलग-अलग हॉबीज से ये सिलेक्ट किए जाते हैं। कंसेप्ट समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूं? Everybody is very clear this. इस हिसाब से अगर मैं देखूं 272 545 में से clear votes for the purpose of law, और अभी 245 नंबर है तो हमें 123 वोट्स लगते हैं out of 245 in the case of Rajya Sabha for the purpose of pure passing of law. मतलब 272 ऊपर 123 नीचे, तब बनेगा आपका Law. अब समझ में आया? बोलो हाँ या ना? कल इजी लग रहा था सर, पार्लियामेंट में पास करते। समझ में आ रहा है सबको? हाँ या ना? ऐसे ही पास नहीं होता, ये पूरे तमाशे से गुजरना पड़ता है तब पास हुआ। इससे अंदर भी पास नहीं हुआ है। अब ये जाएगा वापस प्रेसिडेंट के पास। मतलब प्रेसिडेंट के रिप्रेजेंटेटिव्स ऑलरेडी 14 रिप्रेजेंटेटिव्स थे, 12 राज्यसभा में और 2 एंग्लो रिप्रेजेंटेटिव्स लोकसभा में। उन्होंने हाँ वो भी हाँ भी बोला होगा, फिर भी प्रेसिडेंट के पास आएगा। प्रेसिडेंट के पास किसी भी Law को रिजेक्ट करने का वन टाइम वेटो होता है। कौन सा वेटो बोलो एक बार? One time veto. What is veto? किसी भी Law को सिर्फ एक बार रिजेक्ट करना। समझो मैंने कंपनीज एक्ट, मैंने नहीं, सॉरी, समझो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट ने कंपनीज एक्ट को पास कर लिया, राज्यसभा में भी पास हो गया, आ गया प्रेसिडेंट के पास, प्रेसिडेंट ने Law पढ़ा, बोले मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं आया, आज थू, ठीक है, और प्रेसिडेंट बोले मेरे को पसंद नहीं, वापस भेजो, ये Law पास नहीं होगा। अब मुझे एक बात बताओ, एक आदमी ने मना किया और पूरे देश ने लिटरली हाँ बोला है, मेंबर्स ने हाँ बोला है तो देश ने हाँ बोला है, तो एक आदमी के मना करने की वजह से Law वापस जाना चाहिए क्या? जोर से बोलो, नहीं जाना चाहिए, बट फिर भी जाता है, because he is a first person. India के पहले नागरिक को ही पसंद नहीं आया तो बाकी नागरिक और नागरिकाओं को क्या पसंद आएगा? फिर भी वापस जाता है, पर सिर्फ एक बार। फॉर एग्जाम्पल कंपनीज एक्ट आया, प्रेसिडेंट ने पढ़ा, आ, बिल्कुल पसंद नहीं आया, आज थू, वापस गया, वापस आया, बोले बिल्कुल पसंद नहीं आया, आज थू, बाकी सब रुक, क्या थू आज थू, स्वच्छ भारत। समझ में आ रहा है? ऐसी चीजें नहीं करते। दूसरी बार Law प्रेसिडेंट के हाथ में आया, प्रेसिडेंट को झक मार के एक्सेप्ट करना है। फिर भले ही पहले वक्त प्रेसिडेंट ने रीजन लिखे हो कि भैया कंपनीज एक्ट में पेनल्टी सिर्फ 1 लाख की है, ये मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं आई, ये पेनल्टी बढ़ा देनी चाहिए। दूसरा रीजन लिखा कंपनीज एक्ट में एनवायरमेंट के प्रोटेक्शन के लिए कुछ नहीं लिखा, इसका क्लॉज डालिए। ये दोनों क्लॉजेस के साथ वापस गया ऊपर पार्लियामेंट के पास, स्टैंडिंग कमेटी के पास। स्टैंडिंग कमेटी ने इसके अंदर ये क्लॉजेस इंप्लीमेंट नहीं किए, पार्लियामेंट ने भी क्लॉजेस इंप्लीमेंट नहीं किए, मना कर दिया। स्टेट लेजिस्लेचर ने क्लॉजेस इंप्लीमेंट नहीं किए, फिर आए प्रेसिडेंट के पास, प्रेसिडेंट देख रहा है कहां गया, एक लाख की पेनल्टी लिखी थी, कहां एनवायरनमेंट पर कुछ भी नहीं किया, बट फिर भी प्रेसिडेंट मना कर पाएगा क्या? प्रेसिडेंट हम्म, समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना। तो ये मन मुटाव वाला बिल हो जाएगा। क्लियर है? ऐसा कोई टर्म नहीं है मन मुटाव, एग्जाम में जाके लिख मत आना, ठीक है। तो ये ऐसा बिल हो जाएगा जिसमें प्रेसिडेंट बोलेगा ठीक है चल फाइन, अब इतने सारे लोगों ने हाँ बोला है तो पास कर देते हैं। क्लियर है कंसेप्ट? तो सिर्फ एक बार रिजेक्शन, कितने बार रिजेक्शन बोले? एक बार, एक बार। कंसेप्ट समझ में आया पक्का? सर बोलो, सर बोलो, जोर से बोलो। सर देश में तो प्रेसिडेंट है, ये गुटखा बैन करने का Law किसने पास किया? बोलो जुबा केसरी। <laughs> ये गुटखा बैन करने का Law किसने पास किया? तो स्टेट में कौन होता है? इस बार तुम्हें गवर्नर का नाम पता चला होगा, जिंदगी भर नहीं पता होगा। <laughs> इस बार गवर्नर का नाम प-, गवर्नर बैठे थे चेयर लेके ऐसे, आज ये आ रहा है और <laughs> बना रहे हो नहीं बना रहे हो? वो बोले हाँ मैं मुख्यमंत्री, पक्का ना, <laughs> सोच लो। अच्छा उप मुख्यमंत्री कहाँ है? वो जुगाड़ कर लेंगे, आप शुरू तो करो। समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूं? हाँ है ना। तो बेसिकली देखा जाए तो गवर्नर, हु इज गवर्नर? फिर भी याद नहीं है, टैलेंट है मतलब तुम्हारे अंदर। नाम बोलो। बहुत भगत सिंह कौशाली सुना है लड़कियों? <laughs> सर हाँ। आगे। सो बेसिकली देखा जाए तो बहुत अच्छे से कंसंट्रेट करना। यहां कौन Law पास करता है बोले एक बार से? गवर्नर। गवर्नर के पास भी कौन सा पावर है? वेटो। वेटो मतलब कौन सा? One time rejection. Idea clear है? जोर से बोलो हाँ है ना सर, जोर से बोलो सर। सर एक Law बहुत जोर से आया, जाके आओ नहीं सर, एक Law बहुत जोर से आया, अर्जेंट में आया, तुरंत से भी पहले, तुरंत से भी पहले, और बोले मेरे को पास करो। अब तुम पहले पार्लियामेंट का सेशन लोगे, तीस दिन में state council, house of people के सेशन का स्टेट काउंसिल का सेशन लोगे, उसमें भी वेरिएबिलिटी, पार्लियामेंट एक तो हां बोलेगा नहीं तो ना बोलेगा, फिर उसमें दूसरी वेरिएबिलिटी स्टेट काउंसिल हां बोलेगा नहीं तो ना बोलेगा, तीसरी वेरिएबिलिटी प्रेसिडेंट का भी मूड, वो मूड खराब रहा, बीवी से झगड़ा हुआ रहा, है Law बेकार है घर लेके जाओ, इसमें बीवी के बारे में क्या क्या नहीं लिखा, बोलो हाँ है ना। तो बेसिकली अब ऐसा तीन वेरिएबल के साथ आप चल रहे हो और एक सौ तीस करोड़ की पॉपुलेशन को संभाल रहे हो, चाहिए भैया अर्जेंसी।
तो ऐसा कोई प्रोसेस है सर शॉर्ट वाला? ना ना ना, तुमने ऑर्डिनेंस कल सुना तो तुम कल से ऑर्डिनेंस ही पहले जा रहे हो मेरे को। माना तुमको विजय सर ने बताया ऑर्डिनेंस है, पर मैं सोच रहा हूं ऑर्डिनेंस ये टेम्पररी Law है। I am asking for permanent solution. Urgency में परमानेंट सॉल्यूशन चाहिए। Yes, joint session, joint session वो वाले नहीं। What is joint session आपको पता है? अगर अर्जेंसी में Law आया बहुत जोर से कि अब कंट्रोल नहीं होता, अब तो निकल ही जाएगा बाहर, अरे बोलो ना, हाँ है ना, तो हम हाउस ऑफ पीपल और हाउस ऑफ स्टेट काउंसिल को साथ में बिठाते हैं, 545 245 इकट्ठा, और बोलते जो बोलना है एक साथ बोलो। ये तुम्हारे पास, फिर इनके पास, फिर ये नहीं हुए तो उनके पास, फिर उससे वापस तुम्हारे पास, ये खेल नहीं खेला जाएगा। कल जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया ना, डाउरी जॉइंट सेशन वाला Law है। Prevention of terrorism activity joint session वाला Law है। दोनों जॉइंट सेशन के। टेररिज्म एक्टिविटी तो जॉइंट सेशन वाला होना भी चाहिए था, यहां तक पहुंच गए थे, इधर बॉम्ब फोड़ा मेरे बाजू में, कितनी जोर से फटके हाथ में आई थी, तो साथ में बैठना तो तय था ना सहारा देने के लिए। तो इसलिए कौन सा सेशन बोले एक बार? जॉइंट सेशन। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? जोर से बोले सर ना। आइडिया क्लियर है? अंडमान निकोबार, पोर्ट ब्लेयर, अरे हाय बोलो, हाय। जाग रहे हैं सब लोग? जागते रहो। इधर जम्मू कश्मीर, लेह लद्दाख सेपरेट हो गया ना अभी, है ना? सो, बहुत अच्छे तरीके से ध्यान देना। सो प्रेसिडेंट ने पास किया और किसने पास किया बोले एक बार? गवर्नर। दोनों ने पास किया। अब जाके कहीं बना है Law, पर बताना पड़ेगा ना बना है, ऐसे ही थोड़ी बन जाए। पब्लिक को कैसे पता? मेरे को सपना आएगा कि पढ़ाना है बच्चों को, तुमको सपना आएगा कि सिलेबस में आया है? नहीं, तुम्हारे लिए तो इंस्टीट्यूट है बोलना, बट पब्लिक के लिए कौन है? तो ये Law को डिक्लेयर करते हैं ऑफिशियल गैजेट में। ऑफिशियल गैजेट शॉर्ट फॉर्म है ओजेड, जी होना चाहिए पर एजी ओजी करना अच्छी बात नहीं है ना। सो ऑफिशियल गैजेट क्या है शॉर्ट फॉर्म बोले एक बार, ओजेड। भारत का राज्य पत्र, किसी भी Law का बेयर टेक्स्ट खोल के देखो, देखना चाहोगे? वैसे भी देखना पड़ेगा, देखना बोलो हाँ है ना, दो मिनट के लिए देखना चाहोगे? दिखाई देते जरा, मतलब कैसे आता है। वही शिट, कोई बात नहीं, होल्ड। हम्म, ये देखो कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट का ही आपको दिखाता हूं। जब कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट आया था तो कैसे लिखी, ये देखो, see this, this is how actual law looks when it is passed at parliament. देश की पहले मोहर लिखा है भारत का राज्यपत्र, द गजेट ऑफ इंडिया, ठीक है, ऑफिशियल गजेट। सर ये क्या होता है ऑफिशियल गजेट? जैसे इंडिया टुडे का मैगजीन निकलता है, इंडिया टुडे मैगजीन, टाइम्स का मैगजीन निकलता है टाइम्स, वैसा आप समझ लो देश का मैगजीन है। इसके अंदर देश में पूरे महीने में क्या-क्या चीजें होती है ये डिक्लेयर किया जाएगा, कभी-कभी बीच में भी। उसको अभी पढ़ने वाली चीज है, हाँ पढ़ने वाली चीज है, कंटेंट वाली चीज है, कैसे Law अप्लीकेबल होता है समझ में आएगा। एक्स्ट्राऑर्डिनरी, असाधारण बैठक के अंदर Law बनाया गया है, मतलब नॉर्मल सेशन में नहीं बनाया गया, अलग से बनाया गया। उन्हाळी, हिवाळी, पावसाळी अधिवेशन, summer season, summer session, winter session, rainy session होते हैं ना, उसमें नहीं, सेपरेटली बनाया गया। बोले क्लियर है concept? Published by the authority, प्राधिकार से प्रकाशित, घंटा समझ में नहीं आया। नीचे नई दिल्ली, बुधवार जनवरी 3 2018, पौष 13 1939, हिंदू राष्ट्र है, पौष महीना, चैत्र वैशाख ज्येष्ठ आषाढ़ श्रावण भाद्रपद अश्विन कार्तिक मार्गशीर्ष पौष माघ फाल्गुन, उसमें से पौष। थैंक यू सो मच, आगे बढ़ते हैं, ध्यान देना। न्यू दिल्ली वेनसडे जनवरी पौष, नीचे इस भाग के भिन्न पृष्ठ संख्या दी जाती है जिससे कि यह अलग संकलन के रूप में रखा जा सके। हिंदी मीडियम में पेपर नहीं है, थैंक यू बोलना जिंदगी को। जिन्होंने सीए हिंदी में लिया है ना उसकी पूरी लग जाती है, ठीक है। नीचे separate paging is given to the part in order that it may be filed as a separate compilation. Ministry of Law and Justice ने पास किया गया है। Ministry of Law and Justice का एक पार्ट है मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स, जो हमारे कंपनीज एक्ट को गवर्न करता है। नीचे कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2013 और उसके नीचे लिखा जाता है कौन से दिन ये Law इंप्लीमेंट हुआ, 3 जनवरी 2018। Act further amend the Companies Act 2013, 2013 Companies Act का ये अमेंडमेंट वाला पार्ट है। जैसे finance bill income tax act को अमेंड करता है, वैसे ये एक्ट कंपनीज एक्ट को अमेंड कर रहा है, और फिर नीचे उसके सेक्शन शुरू होते हैं। आइडिया क्लियर है? दिस इज ऑफिशियल गजेट। इसे क्या कहते हैं? ऑफिशियल गजेट। तो हम अगर वापस आए हमारे से, ये हमको पढ़ना है, हाँ, ऑफिशियल गजेट खोल खोल के देखने पड़ेंगे, क्योंकि उसके सिवा Law पढ़ने का कोई सेंस ही नहीं है, समझ में ही नहीं आएगा क्यों बनाया गया, कहां बनाया गया, कैसे बनाया गया, एक्सेट्रा। ऑफिशियल गजेट में बच्चों तीन चीजें डिक्लेयर होती है। सब जन बोलो कितनी चीजें? तीन। डेट, एरिया, सेक्शन। कौन से दिन से कौन से एरिया में इस Law के कितने सेक्शन इंप्लीमेंट किए गए। जैसे अगर मैं कंपनीज एक्ट का बोलूं जो हमारा मेन Law है, 12 सितंबर 2013 को पूरे भारत में, इंडिया में 98 सेक्शंस प्राइमरी लेवल पे इंप्लीमेंट किए गए थे, 470 में से 98। Same goes with the state legislature, कौन से दिन से कौन से एरिया में कितने सेक्शंस, ये आपका हो जाएगा स्टेट लेजिस्लेचर के लिए। एक बार आपने ये कंप्लीट कर लिया, देश Law के साथ आगे बढ़ सकता है। इसी प्रकार आपका कॉन्ट्रैक्ट नहीं, कॉन्ट्रैक्ट सेल ऑफ गुड्स और पार्टनरशिप नहीं, क्योंकि हमको वो दिए थे ब्रिटिशर्स ने, पर आपका दूसरा कोई भी Law जो इंडिपेंडेंट इंडिया में पास हुआ है, बैंकिंग, इंश्योरेंस, सरफेसिया, PMLA, FEMA, SEBI, CICRA, competition, factories, minimum wages, industrial disputes, environmental protection, workmen's compensation, companies act, income tax, GST, whatever law you see in India is either passed by this process और पास्ड बाय दिस प्रोसेस। ये छोड़ के इंडिया में Law पास करने का दूसरा प्रोसेस नहीं है। ऑर्डिनेंस हो सकता है, but ordinance is not a permanent law, it is a temporary law. उसके ऊपर मैं फर्दर डिस्कशंस दूंगा। क्लियर है कंसेप्ट सबको? हाँ है ना? फिलहाल एक पेज उठाओ, उसको दो पार्ट में डिवाइड करो और जो जो मैं बोर्ड पे दे रहा हूं फटाफट फटाफट लिख लो। Go for it fast. Okay, दोनों साइड से लिखना है इसको। हाँ, एक पेज दो पार्ट।
चलो डन, इधर हो गया सबका, इधर अखिल भारतीय महिला मंडल, अरे हो गया क्या? श्योर डन। चलो आ, यहाँ पे मैं कंटेंट रोकता हूँ आज, एक सेकंड। एक दो सवाल मेरे को आए थे जो बच्चों ने मेरे को पूछे, सर सिलेबस समय पे खत्म होगा या नहीं होगा, ठीक है। तो मैं आपको बोलना चाहूंगा लास्ट दो बैचेस का मैं, मैं कुछ बोलूँ कुछ, लास्ट दो बैचेस का सिलेबस एकदम समय पे खत्म हुआ है, आप उनको पूछ सकते हो, ठीक है। तो ऐसा कोई सेंस नहीं है कि सिलेबस खत्म पे नहीं होगा। जो आपका ड्यू डेट है 16 मई से आपके सेकंड ग्रुप के बैचेस शुरू होने वाली है, हमारा ड्यू डेट है 12 मई, ठीक है। 12 मई को सिलेबस खत्म, 3 दिन की छुट्टी मनाना, फिर सेकंड ग्रुप के लिए रेडी। आइडिया क्लियर है? हाँ है ना। इसी के साथ कंटेंट मैं आज का रोक रहा हूँ। इसके साथ में मैं एक टीचर को इंट्रोड्यूस करना चाहूंगा आज का आपके लिए। <clears throat> आपको थोड़ा सा परेशानी हो उसके पहले बोल दूं, 4 साल पहले फाइनल तो मैं बहुत सालों से पढ़ा रहा हूं, 9 साल से, इसलिए फाइनल पे बहुत नाम है, मतलब कुछ ज़्यादा ही हो गया, इतना मैंने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था। पर इंटर जब से मैं 4 साल से पढ़ा रहा हूं, मेरी पहली बैच में 7 स्टूडेंट थे इंटर के लिए, और उस वक्त मैं ऐसा था कि कैसे पढ़ाऊं करके। तो एक समय मेरे ऊपर ऐसा था, मेरे या विजय सर के ऊपर भी बोलो, उन्होंने भी पहले बैच में 7 ही स्टूडेंट पढ़ाए थे। वहां से 7 के 70 हुए, 70 के 270 हुए, फिर 270 के 400, 450 हुए, और तब से ये कंटिन्यू चल रहा है। एक हमारे दिमाग में हमेशा रहा है एज अ वी स्मार्ट कि अच्छा टीचर कभी भी आपके सामने रखे। इस हिसाब से मैं 15 मिनट के लिए एक अच्छे टीचर को बुला रहा हूं। 9 टू 10 इयर्स का एक्सपीरियंस है। अकाउंट्स में मध्य प्रदेश में अगर कोई बिलोंग करता है तो एक ही नाम है, दैट इज भोपाल और इंदौर से काफी अच्छा उनका। और मैं इस चीज के ऊपर बिलीव करता हूं, जैसे तूने मेरे डेमो लेक्चर देखे, राइट, और स्टार्टिंग में भी मेरे बच्चे डेमो लेक्चर, 7 लोग जब सामने बैठे थे, वो देख ये झंडू को पढ़ाते आएगा नहीं आएगा, ठीक है। तो जैसे तुम ऐसे पहले दिन असेस करते हो कि आदमी ये कैसे, इसको बात करने आती है, कहीं तंबाकू खा के तो नहीं पढ़ाता, तो <clears throat> एक दिल में ख्वाहिश होती है कि अच्छा टीचर तुम्हारे सामने रखे। और मेरे को ऐसा लगता है कि अगर ये 20 मिनट से तुम्हारे अगले 3 महीने अगर सेव हो सकते हैं तो मैं ये करना चाहूंगा, अगर हो सकते हैं तो। नहीं तो सिचुएशन ऐसा होता है कि कई बार Law D T I D T तो we smart चलता ही है, फिर बाद में कुछ 10-12 बच्चे आते हैं, सर झोल हो गया, हमारा ये सब्जेक्ट थोड़ा सा वीक है, करवा दो, ठीक है। मैं ऐसे कोई किसी टीचर के खिलाफ नहीं, हर टीचर बहुत भारी पढ़ाता है, it's just that तुम किस टीचर के साथ ज्वेल करते हो, ठीक है। तो हम एक थीम कैरी करते हैं we smart में, colour books, questionnaire, short notes, charts. Teacher एकदम यहाँ आके डांस करेगा, डांस नहीं करेगा, <laughs> ठीक है। तो ये हम थीम फॉलो करते हैं और ये शुरू किया था विशाल सर ने। इसके विशाल सर पहले जनक थे, जिसमें मैं ज्वाइन हुआ। मैं और विशाल सर 9-10 साल से एक साथ पढ़ा रहे, कभी इच्छा ही नहीं हुई we smart छोड़ के जाने की। ऐसे भाईचारा सा लगता है यहाँ पे, क्योंकि अभी तक कोई लेडी टीचर नहीं है तो बहनचारा नहीं लगता, <laughs> तो भाईचारा जरूर लगता है। तो इसी भाईचारे में हमने पिछले 3 साल पहले एक टीचर को ऐड किया था, जय चावला सर, जो पहले सिर्फ फाइनल पढ़ा रहे थे, पर उनको बोल बोल के बोल बोल के इस बार हमने रेडी किया था लास्ट टाइम सेकंड ग्रुप के लिए और इस बार फर्स्ट ग्रुप के लिए। 15 मिनट में आपके जरूर लूंगा, लेकिन इस 15 मिनट में ऐसा नहीं कि सिर्फ तमाशे करूंगा, कुछ कंसेप्ट आपको देके जाऊंगा कि कहीं कुछ नहीं हुआ तो एटलीस्ट आपको कंसेप्ट याद रहे, जिंदगी में कभी फायदा हो, ठीक है। बाकी डिसीजन लेने वाले आप हो, आपको मालूम है, मैं कुछ भी बोलूं तो भी आप मेरे को ही मारोगे और खुद जो करना है वही करोगे, ठीक है। बट 15 मिनट्स अगर तुम्हारा डिसीजन सही हो सकता है तो एक फायदा इसका यह है कि अगर तुमको कुछ समझ में नहीं आया और तुम मेरा नाम सुन के अगर आए हो तो मेरी नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि तुम्हारे बाकी सब्जेक्ट्स में भी हेल्प हो। तो जय चावला सर को मैं ये बोल सकता हूं कि सर ये बंदे को समझ में नहीं आया, टेबल पे बैठ के पढ़ाओ, और वो पढ़ाएंगे। That is my personal responsibility, क्योंकि तुम मेरा, विजय सर का, विशाल सर का नाम सुन के आए हो, ठीक है। तो ये एडवांटेज कभी भी इसके साथ बना हुआ रहेगा कि कोई भी मेरे पास आता है, सर जय सर का ना ये वाला एरिया थोड़ा फास्ट हो गया, नहीं समझा, तो मैं बोला सर इधर आओ, ये क्या बोल रहा, बैठो पढ़ाओ। समझ में आया सबको? हाँ है ना। और तुम पिछले सेकंड ग्रुप के जो बच्चे उनके ज्वाइन किए थे, आप उनसे भी रिव्यूज पूछ सकते हो, फैंटास्टिक रिव्यूज है। तो लेट्स इंट्रोड्यूस जय चावला सर, चलेगा सबको? Is it fine? 15 minutes, इसलिए मैं थोड़ा सा 15 मिनट कम क्लास ले रहा हूँ, नहीं तो सवा चार बजे तुम्हारी इन्वर्टर शुरू हो जाता है ना। बोलो हाँ या ना? So please welcome Jai Chawla sir, let's go. बोलो।
फिर से good evening. Okay so guys, अभी तक सुबह से बैठे हो और अभी बजने वाले हैं चार, तो मुझे लगता है कि अभी तुम लोगों को मतलब सख्त जरूरत होगी या तो ब्रेक की या तो घर जाने की, राइट? <laughs> सो मैं ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा तुम लोगों का। दर्शन सर ने मुझे सिर्फ और सिर्फ 20-25 मिनट दिए, तो उन 20-25 मिनट में मुझे आपको कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट समझाने हैं। मुझे सबसे पहले ये बताइए कि आप में से कितने बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने कल मेरी क्लास, अ, कल मेरी क्लास अटेंड की थी? कितने बच्चे ऐसे हैं जो कल मेरी क्लास में बैठे थे, अटेंड की थी?
अच्छे से टूंडो की तरह हाथ ऊपर मत करो, अच्छे से ऊपर करो। हाँ ओके ठीक है। सो, uh, जो बच्चे लोग बैठे थे मेरी क्लास में वो लोग अच्छे से जानते होंगे कि हमने कल सिर्फ बेसिक्स स्टार्ट किया था। मैं दो मिनट लेना चाहूंगा सबका। कल का जो मेरा मैसेज था क्लास में, सबसे अपनी पहली क्लास में मैसेज था कि, uh, फॉर इनिशियल फाइव टू सिक्स डेज हम अपनी पढ़ाई शुरू करने से पहले, मतलब चैप्टर बाय चैप्टर स्टार्ट करने से पहले अपन बेसिक्स पर बहुत ज्यादा ध्यान देने वाले हैं। अकाउंट्स पर हमारा बेसिक्स स्ट्रांग होगा तो ही हम आगे चल के अकाउंट्स और एडवांस अकाउंट्स को प्रॉपरली अच्छे से कंडक्ट कर पाएंगे। सो स्टार्टिंग के चार से पांच दिन, इवन पांच से छह दिन भी हमारा बेसिक्स पर बहुत ज्यादा ध्यान होने वाला है। और उसी को लेकर मैंने पिछली क्लास में, अगर आपको याद हो जो बच्चे बैठे हैं, मैंने पिछली क्लास में कुछ बेसिक्स कराना शुरू किया था। मैं वहीं से जानबूझ के शुरू करूंगा ताकि उसी चीज को स्टार्ट करते हुए ब-, बाकी जो बच्चे नहीं बैठे थे उनको भी समझ में आए और फिर अपन आगे का बीस मिनट कंटिन्यू कर सकें। So without wasting any time मैं स्टार्ट कर रहा हूं। आपको अपना अगर कॉपी रखना हो तो ठीक है, नहीं रखना हो तो सिर्फ आपको सुनना है, मुझे घूर के देखना है, ठीक है। सो, मैं स्टार्ट कर रहा हूं अभी से। हम क्या क-, करने वाले हैं मैं बताते जा रहा हूं एक एक करके। सबसे पहले गाइस अकाउंट्स, ये सब्जेक्ट जिंदगी में आपको कभी नहीं भूलने वाला है, आपको अंत तक हमेशा याद रहेगा। सब्जेक्ट की शुरुआत करने के लिए हमें सबसे पहले चार बातें हमें पता होना जरूरी है जो फाउंडेशन से लेकर हमारे मरते दम तक हमें अकाउंट्स में याद होनी चाहिए। वो चार चीजें अकाउंट से रिलेटेड कौन सी होनी चाहिए? पहला, रिकॉग्निशन। रिकॉग्निशन का मतलब होता है रिकॉर्ड करना। किसी भी ट्रांजैक्शन को, किसी भी इवेंट को रिकॉर्ड करने को बोलते हैं रिकॉग्निशन, राइट। अभी तक हम वर्ड क्या यूज करते थे? रिकॉर्ड करो, रिकॉर्ड करो, जर्नल एंट्री रिकॉर्ड करो। एक्चुअली में ये वर्ड रिकॉर्ड करो जो होता है, इसको टेक्निकली हम वर्ड यूज करते हैं रिकॉग्निशन। तो रिकॉग्निशन का मतलब होता है रिकॉर्ड करना। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, अब मैंने रिकॉर्ड तो कर लिया किसी भी ट्रांजैक्शन को, किसी भी इवेंट को, अगर मैंने, अच्छा कम करो, मैं ही कम बोल देता हूं, टेंशन मत ले, ओके, किसी भी ट्रांजैक्शन को, इवेंट को, <laughs> आवाज देख ले भाई थोड़ा सा। सो, किसी भी ट्रांजैक्शन और इवेंट को रिकॉर्ड तो कर लिया, ठीक है, रिकॉर्ड तो कर लिया मतलब जर्नल एंट्री तो पास कर ली, बट कौन से अमाउंट में मुझे उसको रिकॉर्ड करना है, कैसे उसको रिकॉर्ड करना है, ये अमाउंट कहां से आएगा, उसको कहते हैं measurement. The second important point is measurement. Measurement मतलब how to value such transaction और how to value such event if I want to record that. So the first important point was recognition, to record that transaction और इवेंट, अकाउंट्स के ट्रांजैक्शन और अमाउंट, अकाउंट्स के इवेंट।
दूसरा, रिकॉर्ड तो करना है, पर कौन से वैल्यू पे रिकॉर्ड करना है, that is known as measurement. अब मेजर कर लिया, रिकॉर्ड कर लिया, मेजर कर लिया, अब मैं उसको दिखाऊं कहां, कैसे दिखाऊं, किधर दिखाऊं? उसके लिए मुझे बैलेंस शीट बनानी है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाना है, ट्रेडिंग अकाउंट बनाना है। इन शॉर्ट इसका मतलब मुझे बनाना है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। जब तुम छोटे बच्चे थे, छोटे बच्चे मतलब फाउंडेशन वाले, अब तुम बड़े हो गए हो, तो छोटे बच्चे थे तब तुम उसको बोलते थे final accounts. Technically final account कोई वर्ड यूज वर्ड होता नहीं है हमारी अकाउंट्स की भाषा में। फाइनल अकाउंट का मतलब होता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। जब उन्हीं फाइनल अकाउंट्स का ऑडिट हो जाता है, डायरेक्टर रिपोर्ट लग जाती है, उसका एनालिसिस करना पड़ता है, यूजर्स के सामने सबमिट करना पड़ता है। अब आप बोलोगे सर यूजर कौन? जो बच्चे कल की क्लास में बैठे थे उनको तो पता होगा क्योंकि हमने यूजर के बारे में डिस्कस किया था। यूजर मतलब कौन? जो उन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को देखकर कोई ना कोई डिसीजन लेने वाला है, उनको कुछ ना कुछ उस कंपनी से लेन देन करनी है, और लेन देन करने के लिए यह पता होना जरूरी है उनको कि कंपनी में चल क्या रहा है, कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन क्या है, कंपनी की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस क्या है। तो ऐसे लोगों को कहते हैं यूजर, जैसे share holders. Share holders are the ultimate users of your financial statement. एक बात सोचो ना यार, अकाउंटिंग कर रहे हो, किसके लिए कर रहे हो? कौन देखेगा तुम्हारे अकाउंट्स? तो जो देखेगा ना, जिसके लिए कर रहे हो, उसको बोलते हैं यूजर। मतलब जिसको वो फाइनल अकाउंट्स या फाइनेंशियल स्टेटमेंट काम में आने वाले हैं उसको बोलते हैं यूजर, जिसमें प्राइमरी तौर पर शेयर होल्डर, गवर्नमेंट, क्योंकि गवर्नमेंट के साथ भी डीलिंग्स होती हैं कंपनीज की, इन्वेस्टर्स में शेयर होल्डर्स आ गए बच्चों, ठीक है। उसके बाद क्रेडिटर्स, सप्लायर्स, जहां से तुम गुड्स परचेस करने जाओगे, माल परचेस करने जाओगे, तो सामने वाला तुम्हारी क्रेडिबिलिटी चेक करेगा कि भाई मैं इसको माल बेचूं कि नहीं बेचूं, ये मुझे पेमेंट करने योग्य है कि नहीं है, लायक है कि नहीं है। तो creditors, debtors, customers, these all are users of financial statement. हम उन्हीं के लिए तो अकाउंटिंग कर रहे हैं। हमारा अकाउंटिंग करने का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि इंटरनल कंपनी में हम डिसीजन मेकिंग करते रहेंगे। तो इन्हीं यूजर्स के लिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाते हैं, और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में रिकॉर्ड मतलब रिकॉग्निशन, फिर मेजरमेंट, और तीसरा आके उसको करना पड़ता है हमें present. The third word is presentation. मैंने बोला था ना चार चीजें हैं अकाउंटिंग की जो तुम्हें पता होना चाहिए, जो तुम्हारे अंत तक CA Final के सिलेबस तक तुम्हें याद रहनी चाहिए कि अकाउंट्स में चार चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। रिकॉग्निशन रिकॉर्ड करना, मेजरमेंट मेजर करना मतलब किसी अमाउंट को वैल्यू करना। The third one is presentation. मैंने वैल्यू तो कर लिया पर उसको मैं दिखाऊंगा कैसे? मुझे उसको पी एंड एल में दिखाना है, पर पी एंड एल में डायरेक्ट दिखाना है, डायरेक्ट इनकम, इनडायरेक्ट इनकम, कौन से हेड में, कौन से क्लासिफिकेशन में।
बैलेंस शीट में दिखाना है तो करंट में दिखाना है कि नॉन करंट में दिखाना है। करंट के अंदर भी चार पांच अलग अलग हेड हो गए, अदर करंट असेट में दिखाना है, कहां कहां दिखाना है। तो इस सब चीजों को बोलते हैं presentation. And the last one, मैंने प्रेजेंट तो कर लिया, अब मैंने प्रेजेंट कर लिया, मान लो मैंने एक प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाया। When I say profit and loss account ना, तो समझ जाना, जब भी कोई आपको बोले ना प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाया, तो समझ जाना कि trading and profit and loss account बनाया। अभी से लेकर, अब से लेकर कोई ट्रेडिंग अकाउंट नाम की चीज नहीं होती। ट्रेडिंग अकाउंट को पी एंड एल में मर्ज कर दिया गया है, उसको बोलते हैं statement of profit and loss. तो जब हम statement of profit and loss बनाते हैं तो उसमें आप दिखाते हो टर्नओवर। अब मान लो तुमने टर्नओवर दिखाया 5000 करोड़ का, और मान लो तुम्हारा बिजनेस में चार अलग-अलग सेगमेंट हैं, चार अलग-अलग टाइप के बिजनेस चल रहे हैं पूरी कंपनी में। एक स्टील सेक्टर चल रहा है, ठीक है, एक पावर सेक्टर चल रहा है। तो अब उस टर्नओवर में कितना बिजनेस स्टील सेक्टर का है, कितना बिजनेस पावर सेक्टर का है, ये मुझे कैसे मालूम पड़ेगा? मुझे इसके लिए एडिशनल डिस्क्लोजर्स देने पड़ेंगे कि मेरा टर्नओवर अलग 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 बिजनेस से कितना कितना हुआ। तुमने प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट बनाया, वो कैसे मालूम पड़ेगा कि कितना बनाया, यूजर को कैसे मालूम पड़ेगा और क्यों बनाया, ऐसा क्या हो गया कि प्रोविजन बना दिया तुमने, तुम्हें ऐसा क्या लग रहा है? तो वो प्रोविजन कितना बनाया, क्यों बनाया, कौन सी सिचुएशन में बनाया, वो डिस्क्लोज करने के लिए तुम्हें डिस्क्लोजर्स देने पड़ते हैं। तो कोई भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बिना डिस्क्लोजर्स के कंप्लीट नहीं होते। तो चार बातें कौन सी, एक बार जल्दी चिल्ला के बोलो, चार बातें कौन सी बोली मैंने? रिकॉग्निशन, मेजरमेंट, प्रेजेंटेशन, डिस्क्लोजर। ये वाली बातें हमने कल डिस्कस की थी। फिर मैंने आपको बोला था, अब, अब मैं आगे बढ़ रहा हूं, अकाउंट्स में पांच एलिमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, पांच एलिमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि आपका पूरा का पूरा फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स उन्हीं पांच तत्वों से मिलकर बनता है। वो कौन कौन सी चीजें हैं? The first one is asset, liabilities. Liabilities के बाद बच्चों, वैसे तो इनकम सही बोला, बट मैं जानबूझ के बोलूंगा कि लायबिलिटीज के बाद इनकम ना बोल के आप बोलो इक्विटी। क्या? इक्विटी को अपन सिंपल भाषा में बोलते हैं कैपिटल। क्या बोलते हैं? कैपिटल। तो तीन पहले कौन सी बोली आपने? Assets, liabilities, equity. The third, the fourth one is incomes and the fifth one is expenses. कुल मिला के पूरा अकाउंट्स इन पांच चीजों में ही तो है। इनमें से कुछ ना कुछ चीजें आपकी पी एंड एल में जाएंगी, कुछ ना कुछ चीजें आपकी बैलेंस शीट में जाएंगी, और बहुत सारी चीजें इन्हीं में पांचों में से बहुत सारी चीजें आपके कैश फ्लो स्टेटमेंट में जाएंगी। मतलब पूरा फाइनेंशियल स्टेटमेंट इन पांच चीजों में सिमट सकता है। और ये पांच चीजें हैं असेट, लायबिलिटी, इनकम, एक्सपेंस और इक्विटी।
Now the first one, what do you mean by asset? किसी भी चीज को असेट कब बोलते हैं? यार पता है सबसे बड़ी दिक्कत क्या होती है एज अ सीए स्टूडेंट, जब हमारे मम्मी डैडी किसी रिश्तेदार से मिलवाते हैं ना, मेरा बच्चा ये सीए कर रहा है, या किसी इंजीनियर से अपन मिलते हैं जाके, किसी सीनियर से जाके मिलते हैं, और उसको अगर अपनी लेनी होती है तो वो ना उसको उसको नहीं पता, घंटा उसको फर्क नहीं पड़ता, पर वो अपने से पूछता है अच्छा तू सीए कर रहा है ना, बता असेट का मतलब क्या होता है रे? ऐसे सवाल अपने सामने आते हैं, बता असेट मतलब क्या होती है। इन, उसको घंटा कुछ पता नहीं पड़ा होगा, उसको नहीं आता असेट मतलब, पर वो तेरे से जरूर पूछेगा। क्यों? क्योंकि तू सीए कर रहा है और तेरे को पता। अच्छा, अपना जवाब कैसा होता है? असेट, असेट मतलब प्रॉपर्टी, कार। अबे टाइप थोड़ी पूछ रहा हूं, डेफिनेशन बोल। मतलब ऐसा होता है। और डेफिनेशन मतलब वो सोचता है कि अपन वो थ्री इडियट के रेंचो हैं जिसको अपन मशीन की डेफिनेशन समझाएंगे चेन ऊपर नीचे करके, ठीक है ना। सो द पॉइंट इज कि यहां पर भी अपन असेट को डिफाइन जरूर करेंगे, बट मैं ये आपसे भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूं कि आप मुझे प्रॉपर मशीन की डेफिनेशन मतलब असेट की डेफिनेशन बताओ। द पॉइंट इज यार अगर मुझे असेट को डिफाइन करना है तो असेट का मतलब क्या होता है, टाइप की बात नहीं कर रहा हूं, असेट का मतलब क्या होता है। गाइस ऐसी कोई भी चीज जिसमें दो कंडीशंस फुलफिल हो जाएं। कौन सी दो कंडीशन? पहला कंट्रोल, क्या बोलते हैं? अरे चिल्ला के बोलो, क्या बोलते हैं? कंट्रोल। कंट्रोल मतलब, कंट्रोल का मतलब होता है अगर मान लो ये मैं बोलूं कि ये लैपटॉप मेरा है, तो लैपटॉप मेरा तो मतलब मेरे, मैं इसका क्या कर सकता हूं, मेरा इसके ऊपर कंट्रोल है, मैं इसको फेंक सकता हूं, मैं इसको बेच सकता हूं, मैं इसको यूज कर सकता हूं, मैं इसको रेंट पे दे सकता हूं दर्शन सर को। आ रही मेरी बात समझ में कि नहीं? मैं इसको कुछ भी कर सकता हूं, क्यों? कंट्रोल मेरा है। दैट मींस ये कंट्रोल मेरा जनरेट कैसे हुआ? क्योंकि शायद ये लैपटॉप मैंने खरीदा है, परचेज किया है। तो ये कंट्रोल जनरेट कैसे होता है? कंट्रोल जनरेट होता है परचेज करने से। जब हमारे पास किसी भी असेट, किसी भी चीज का लीगल टाइटल होता है तो हम कह सकते हैं कि मेरा कंट्रोल है, मतलब मैं उसको बेच सकता हूं, मैं उसको यूज कर सकता हूं, मैं उसे किसी भी तरीके से यूटिलाइज कर सकता हूं। तो first one is control. The first one is control, and control means ownership, having ownership of that particular thing. If you are having any ownership of that particular thing, that means आपका कंट्रोल है। आप असेट की पहली सीढ़ी पार कर चुके हो, असेट के डेफिनेशन की पहली सीढ़ी पार कर चुके हो, बट दूसरी सीढ़ी कौन सी है? क्योंकि दूसरी सीढ़ी पार होना जरूरी है तो ही अपन उसको बोलेंगे कंट्रोल है। दूसरी सीढ़ी कौन सी?
Future economic benefits are expected. मतलब क्या ये लैपटॉप से मुझे लगता है कि मुझे फ्यूचर में इकोनॉमिक बेनिफिट्स मिल सकते हैं? क्या मुझे लगता है कि अगर मैं इसको यूज करूंगा तो मुझे कुछ इनकम जनरेट होगी? As a teacher, as a professional, yes मेरा लैपटॉप है, मैं इसको अगर मान के चलूं कि पांच साल तक चलाऊंगा तो मेरा इनकम जनरेट होगा इसी लैपटॉप के बेसिस पर। That means I am expecting कि मुझे फ्यूचर में इकोनॉमिक बेनिफिट्स मिलेंगे। तुम लोग, बहुत सारे लोग अभी अगर क्लास आए होगे तो हो सकता है गाड़ी से आए होगे, तो जो गाड़ी है वो किसकी है? अगर गाड़ी तुम्हारे नाम पर है तो कंट्रोल तुम्हारा। अच्छा पप्पा के नाम पर है फिर भी तो तुम ही बोलते हो ना कि मेरी गाड़ी है, मतलब कंट्रोल तुम्हारा। और क्या तुम उस गाड़ी से यूटिलाइज कर सकते हो, मतलब फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट्स एक्सपेक्ट कर सकते हो क्या? यस। वो गाड़ी दो साल तक चलाओगे, तीन साल तक चलाओगे, पांच साल तक चलाओगे, तुम्हें इससे बेनिफिट्स होंगे, इकोनॉमिकली वो तुम्हें बेनिफिट देगी। दैट मींस किसी भी चीज को असेट मानने के लिए दो कंडीशन का होना जरूरी है। कौन सी दो कंडीशन? थोड़ा तेज बोलो बेटा। कंट्रोल, दूसरा फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट्स। अच्छा एक बात बताओ, मेरे पास एक गाड़ी है, मेरे पास एक गाड़ी है, सनी, सनी नाम सुना है? कौन सी गाड़ी? अरे था सनी स्कूटी आती थी हमारे बचपन में, आती थी एक सनी करके स्कूटी, मोपेड आती थी, याद है तुम्हें? हाँ, घर जाके गूगल करके देखना, एक सनी, सनी आती थी ब्लू कलर की, येलो कलर की, अगर तुझे कुछ याद आ रहा हो तो। अरे छोड़ो, एक दूसरी गाड़ी का नाम बोलता हूं, एम एटी, दूध वालों की गाड़ी, हाँ याद आ रहा है कि नहीं? मेरे पास सनी गाड़ी है, सनी गाड़ी है, ठीक है, गाड़ी है मतलब मोपेड है, मैं उसको चलाता हूं। देखो सर आपने बच्चों को कैसा कर दिया है, <laughs> कैसा कैसा कर रहे हो। सो गाइस, मेरे पास एक सनी स्कूटी है। अब वो गाड़ी, वो गाड़ी मेरे दादाजी के जमाने की है, मतलब दादाजी ने सनी को चलाया। अरे यार तुम लोग, मैं, मैं मेरे दादाजी इस दुनिया में नहीं है तो कुछ तो ख्याल रखो यार, कुछ तो इज्जत करो उनकी, ठीक है। मेरे दादाजी ने सनी को चलाया, खतरनाक चलाया, <laughs> अरे मतलब खतरनाक मतलब तीस चालीस किलोमीटर, तीस चालीस हजार किलोमीटर चलाया, ठीक है। उसके बाद अभी सनी रुकी नहीं, अच्छा है बढ़िया, अरे सुनो, उसके बाद, उसके बाद मेरे पापा ने चलाया, अरे मोपेड की लाइफ होती है लगभग लगभग दस साल मान लो, ठीक है ना। दस साल में मेरे दादाजी ने पांच साल चलाया, फिर मेरे पापा ने पांच साल चलाया, उसके बाद सनी बैठ गई। बैठ गई मतलब खराब हो गई, सनी खराब हो गई। अब अच्छा सुनो सुनो, पापा ने वो गाड़ी मेरे नाम पे कर दी, सनी मेरे नाम पे, ठीक है ना। मैं बहुत ही सभ्य आदमी हूं, मेरी शादी हो चुकी है, ठीक है, तो बिल्कुल ऐसा नहीं सोचने का है, ठीक है। हाँ, जो है वो तुम लोग कल की क्लास में दर्शन सर से समझ लेना, वो ही जानते हैं, मेरे को कुछ मतलब नहीं है। हाँ, सो ऐसा है कि गाड़ी मेरे पास है। अब सुनना, मैं असेट की डेफिनेशन पे आना चाह रहा हूं। गाड़ी मेरे पास है गाइस, वो गाड़ी अभी नहीं चलती, गाड़ी खराब हो चुकी है, रिपेयर भी करवाऊंगा तो भी नहीं चलेगी, बट गाड़ी मेरे नाम पर है, पापा ने मेरे नाम पे कर दी। The first condition is control. Control मेरा है, मैं चाहूं तो गाड़ी को फेंक दूं या स्क्रैप में बेचूं, दो चार हजार रुपए मिल जाएंगे, या कुछ भी करूं, यूज तो कर ही नहीं सकता क्योंकि यूज होने लायक नहीं है, बट द पॉइंट इज कि कंट्रोल मेरा है। पर क्या सेकंड कंडीशन फुलफिल हो रही है क्या? क्या सेकंड कंडीशन फुलफिल हो रही है क्या? सेकंड कंडीशन क्या थी? क्या मैं फ्यूचर में इस सनी को चला के बेचकर कोई इकोनॉमिकली बेनिफिट प्राप्त कर सकता हूं other than scrap? Other than scrap नहीं, मुझे नहीं लगता कि मैं अब सनी को यूज कर पाऊंगा या उसको अच्छे से मार्केटेबल वैल्यू पे बेचकर सामने वाले को बोलूंगा कि तू यूज कर। अल्टीमेटली वो स्क्रैप के स्क्रैप के अलावा वो किसी और यूज में नहीं आने वाली। Whether I can expect any kind of future economic benefits, the answer is no. The point is कि वो जो गाड़ी है वो उस पर मेरा कंट्रोल तो है, बट उस पर मैं फ्यूचर में इकोनॉमिक बेनिफिट्स एक्सपेक्ट नहीं कर सकता हूं। तो ऐसी कोई भी चीज जिस पे तेरा कंट्रोल है बट तू फ्यूचर में इकोनॉमिक बेनिफिट एक्सपेक्ट नहीं कर सकता, दैट मींस वो तेरा असेट नहीं है, वो तेरा क्या हो गया, लॉस। सनी तेरे तेरे नाम की है बट वो तो, तो तेरा उससे कोई भी लेना देना नहीं है, तेरे को उससे कोई फ्यूचर में इकोनॉमिक बेनिफिट नहीं मिलेगा, शायद तेरे को ये लॉस बुक करना पड़ेगा। मेरी बात समझ में आ रही कि नहीं? So this is the proper definition of asset. मैं अभी तुम लोगों को ना लिखवाने पर ध्यान नहीं दूंगा क्योंकि मेरे पास बहुत कम समय है और तुम्हारे पास भी कम समय है अभी अभी की क्लास में। तो पॉइंट इज कि asset means control as well as future economic benefit, जहां पर दोनों कंडीशन फुलफिल हो जाए। गाइस अंडरस्टूड और नॉट? अब सेकंड थिंग सर, असेट ये होती है, सर लायबिलिटी क्या होती है? Guys listen to me very carefully, liability क्या होती है? कोई बताना चाहेगा? क्योंकि कल की क्लास में मैंने लायबिलिटी के बारे में कुछ भी डिस्कस नहीं किया था, मैंने यहां पर खत्म कर दिया था। कोई भी लायबिलिटी के बारे में बताना चाहेगा? एनीबडी कैन एक्सप्लेन? कोई भी, कुछ तो भी।
What do you mean by obligation? What do आपने मॉनेटरी ऑब्लिगेशन बोला, पर बड़ा अच्छा वर्ड बोला ये, क्योंकि ये लायबिलिटी में डेफिनेशन में ये वर्ड यूज होता है, बहुत वेरी वेरी गुड। पर ये ऑब्लिगेशन का मतलब क्या? रिस्पॉन्सिबिलिटी टू सेटल। ओके, और लायबिलिटी कुछ तो भी बोल दो यार, कचरा बोल दो, मैं उसको समेट लूंगा, टेंशन मत लो, कुछ भी बोलो। लायबिलिटी मतलब क्या? जो करंटली मेरी इनकम है बट रिसीट है, फ्यूचर में मुझे उसको वापस पे करना पड़ेगा। अच्छा, और, और जैसे मैंने आपको असेट में बताया ना, दो कंडीशन होती है, कंट्रोल और फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट्स। उधर से प्लीज, कंट्रोल और फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट, जैसे मैंने दो चीजें बताई थी, वैसे ही बच्चों लायबिलिटी में, लायबिलिटी में दो बातें समझना बहुत जरूरी है। वो दो बातें कौन सी हैं? पहला, ओए बाद में, पहला प्रेजेंट ऑब्लिगेशन, प्रेजेंट ऑब्लिगेशन। अब यहां पर ऑब्लिगेशन एक वर्ड आया है। Do you know what do you mean by obligation? Obligation का बेसिक मीनिंग होता है promise. Promise, something we have promised to settle, to make some payment वगैरह वगैरह। So liability is a present obligation, मतलब आज की तेरी ये ऑब्लिगेशन है, तूने प्रॉमिस किया है कि तू इसको कुछ ना कुछ सेटल डाउन करेगा, तू उसको कुछ ना कुछ चुकाएगा। और वो प्रॉमिस किस चीज का है? वो प्रॉमिस जो है कुछ ना कुछ बेनिफिट तेरे यहां से आउटफ्लो होने वाले हैं, तेरे यहां से आउटफ्लो होने वाले हैं। देखो असेट में हमने क्या बोला था, economic benefits are expected, are expected. वही इकोनॉमिक बेनिफिट्स अगर तेरे यहां से कुछ आउटफ्लो हो जाए और तेरे को लगता है कि तेरे यहां से कुछ बेनिफिट्स का आउटफ्लो होगा, मतलब तेरे को कुछ बेनिफिट्स प्रोवाइड करने पड़ेंगे किसी न किसी प्रॉमिस को लेकर, तूने कोई ना कोई प्रॉमिस किया है, अदर पार्टी को प्रॉमिस किया होगा, बैंक को प्रॉमिस किया होगा, गवर्नमेंट को प्रॉमिस किया होगा, फॉर विच तेरी जेब से कुछ ना कुछ आउटफ्लो निकलने वाला है। और वो आउटफ्लो किस चीज का निकलने वाला है? फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट्स, मतलब इकोनॉमिक बेनिफिट्स का आउटफ्लो होने वाला है। इकोनॉमिक बेनिफिट्स मतलब हो सकता है कैश का आउटफ्लो होने वाला है, हो सकता है शेयर्स का आउटफ्लो होने वाला है, हो सकता है शायद किसी असेट का आउटफ्लो होने वाला है। मैंने ये प्रॉमिस कर दिया कि मैं तेरे को दो महीने बाद एक प्रॉपर्टी दूंगा, क्योंकि मैंने आज तेरे से शेयर्स लिए तो मैं तेरे को दो महीने बाद प्रॉपर्टी दूंगा। प्रॉपर्टी मेरे लिए असेट है क्योंकि मुझे प्रॉपर्टी से इकोनॉमिक बेनिफिट्स मिलते हैं, और वही इकोनॉमिक बेनिफिट तेरे को दो महीने बाद मैं शिफ्ट कर दूंगा, ट्रांसफर कर दूंगा प्रॉपर्टी के रूप में।
So this is what we call liability. So for liability there are two important terms. The first one is present obligation. बोलो बच्चों कौन सा बोला मैंने? Present obligation मतलब it is presently, it is your promise made by you, made by your entity that you have to settle out something. Understood or not? And the second one is क्या? Outflow of economic benefits. दूसरा क्या बोला मैंने? उधर पीछे से आवाज नहीं आ रही मुझे। Outflow of economic benefits. तो दो चीजें मुझे बताना कौन सी है लायबिलिटी के लिए। भारी भारी वर्ड है, मैं मानता हूं, शायद कभी अपन ने ये ज्यादा वर्ड सुने ना हो, बट अब समझना जरूरी है क्योंकि अब अपन मेच्योर होते जा रहे हैं। अब अपन CA Inter में आ गए ना, तो थोड़ा सा जरूरी है अब ना वो फाउंडेशन वाला लेवल से थोड़ा सा अब ऊपर बढ़ना पड़ेगा। तो बताओ दो पॉइंट्स कौन से बोले मैंने लायबिलिटी के लिए? Present obligations and outflow of economic benefit. अरे जो इकोनॉमिक बेनिफिट तुम एक्सपेक्ट कर रहे थे इनफ्लो, तो वो हो गई असेट, और वही अब तुम्हें लगता है कि उसका आउटफ्लो, तो वो क्या बन गया? लायबिलिटी। इकोनॉमिक बेनिफिट किसी भी रूप में हो सकता है, तुम शेयर्स दे सकते हो, तुम अपनी कंपनी के शेयर्स दे सकते हो, तुम्हारे पास रिलायंस की कंपनी के शेयर्स हैं, तुमने वो वादा कर दिया कि जय सर को तुम दोगे। तुम मेरे पास आए पढ़ने, तुमने बोला कि सर मैं आपको ना फीस दूंगा बट मैं सर कैश में नहीं दूंगा। मैंने बोला फिर कैसे देगा? सर मैं आपको ना रिलायंस कंपनी के शेयर दे दूंगा दो महीने बाद, मेरे पास कंपनी के शेयर है। मैंने बोला ओके, तो भी क्या ये तेरी ऑब्लिगेशन है, क्या तेरी ये लायबिलिटी है? यस, because तेरे यहां से क्या होने वाला है? आउटफ्लो। और तूने मुझे क्या किया? प्रॉमिस। किस चीज का आउटफ्लो? कैश का। जल्दी बोलो, कैश का नहीं, कैश का नहीं, किस चीज का? शेयर का। कौन सा शेयर? रिलायंस का शेयर। शायद अगर तेरे पास हो तो तेरे को इससे इकोनॉमिक बेनिफिट मिल सकते हैं, बट अब वो तू मुझे ट्रांसफर कर देगा क्योंकि तूने मुझे प्रॉमिस कर दिया। तो तू मुझे दो महीने बाद शेयर देगा, ये तेरी आज लायबिलिटी है क्योंकि तूने मुझे प्रॉमिस किया। गाइस अंडरस्टूड और नॉट? दो बातें कौन सी समझी हमने? असेट्स और असेट के दो कैरेक्टरिस्टिक्स कौन से? असेट के दो कैरेक्टरिस्टिक कौन से? कंट्रोल और future economic benefits are expected to flow. लगता है कि मुझे आएगा फ्यूचर में बेनिफिट। सर लगता क्यों है? डेफिनेटली आएगा सर, तो भी पर लगता है एक्सपेक्टेशन, तभी तो मैं बोल रहा हूं कि यार असेट है, आने के चांसेस अच्छे खासे हैं। अगर अच्छे खासे चांसेस नहीं होते तो मेरी असेट थोड़ी होती, वो मेरी कॉन्टिंजेंट असेट होती। अगर मेरे को चांसेस ही नहीं है आने के तो मैं उसको असेट ही नहीं बोलूंगा, या चांसेस बहुत ही रिमोट है, मतलब ना के बराबर है, तो शायद वो मेरी असेट नहीं है। और लायबिलिटी के दो कैरेक्टरिस्टिक कौन से बोले?
ओ भैया क्या? प्रेजेंट ऑब्लिगेशन और outflow of economic benefits. Guys understood और not? The third and the last one is equity. Equity को जिसको आप अभी तक कैपिटल बोलते आते थे, कोई डिफाइन कर पाएगा what do you mean by capital और what do you mean by equity? Anybody? Owners money, okay, और ओनर्स मनी बोला, ठीक है, हाँ, money which is invested in the business, okay, और, और कोई? अरे कैपिटल पूछ रहा हूं, कुछ भी बोल दो, क्या मतलब हो सकता है कैपिटल का? यहां से कोई आवाज आई शायद। कैपिटल जिसको तुम सीपीटी में या फाउंडेशन में प्रोपराइटर अकाउंट बनाते वक्त तुम कैपिटल लिखते थे, क्या होता है वो कैपिटल? अच्छा बताओ, कैपिटल एक लायबिलिटी होती है कि नहीं? हाँ या ना? कैपिटल एक लायबिलिटी होती है? किसकी लायबिलिटी? बिजनेस की कि बिजनेसमैन की? बिजनेस की लायबिलिटी होती है। इसका मतलब बिजनेस ने कसम खाई है कि वो बिजनेसमैन को पैसे वापस कर देगा। कसम मतलब प्रॉमिस। लायबिलिटी अभी अपन ने पढ़ा प्रॉमिस, मतलब बिजनेस के लिए वो प्रॉमिस है कि वो बिजनेसमैन को पैसे वापस करेगा। लायबिलिटी है, बोलो। तो अगर कैपिटल एक लायबिलिटी तो हमने उसको अलग क्यों रखा है? उसको तो लायबिलिटी में ही डाल, डाल दो। हम बैलेंस शीट जब बनाते हैं तो बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में कैपिटल अलग क्यों दिखाते हो और लायबिलिटीज को अलग क्यों दिखाते हो? थोड़ी देर पहले मैंने ना चार वर्ड बोले थे, रिकॉग्निशन, मेजरमेंट और तीसरा क्या बोला था? प्रेजेंटेशन। क्योंकि तेरा प्रेजेंटेशन मैटर करता है कि तू क्या दिखाना चाहता है सामने वाले को, तू क्या दिखाना चाहता है जिसके बेसिस पर तेरी कंपनी के बहुत सारे डिसीजंस वो लेने वाला है। तो तूने अगर उस चीज को लायबिलिटी में दिखा दिया तो हो सकता है उसके डिसीजन अफेक्ट कर जाए। तो लायबिलिटी, कैपिटल एक लायबिलिटी होती है कि नहीं, इस बात को समझना बहुत जरूरी है। The point is guys, capital is not the liability of a business. Capital मतलब इक्विटी। अब मैं उसको वर्ड बोल रहा हूं equity. Equity is not the liability of business. Sir क्या बात कर रहे हो, हम तो उसको बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में दिखाते हैं। लायबिलिटी साइड में दिखाते जरूर हो, पर वो लायबिलिटी होती नहीं है और अपन ये नहीं बोलते कि वो लायबिलिटी है। आपको मैं एक बात बता दूं कि जब तुम बैलेंस शीट बनाते हो तो बैलेंस शीट अभी तक तुम टी शेप की बनाते आ रहे हो। तुम लोगों को स्क्रीन पर दिख रहा होगा, टी शेप की बैलेंस शीट बनाते आ रहे हो, जिसमें तुम यहां लिखते हो लायबिलिटीज और यहां लिखते हो असेट। एक्चुअली में अब तुम्हें ऐसी वाली बैलेंस शीट कभी देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि अब तुम आ गए हो इंटर में, और इंटर में अब बैलेंस शीट बनती है वर्टिकल फॉर्म में।
और वर्टिकल फॉर्म में जब बनती है तो सबसे पहले जो हेडिंग आती है उसका हेडिंग का नाम होता है इक्विटी एंड लायबिलिटीज। देखो कितना उन्होंने करेक्शन कर दिया, मतलब बैलेंस शीट में हम लायबिलिटीज नहीं लिखते, हम एक साइड लिखते हैं इक्विटी एंड लायबिलिटीज, फिर आता है उसका टोटल, फिर उसके आगे आता है असेट्स और फिर उसका आता है टोटल। तो इसका मतलब अब तो यह भी प्रूव हो रहा है कि भैया इक्विटी अलग होता है और लायबिलिटी अलग होता है। अगर वो एक ही होता तो यहां पर नाम सिर्फ एक ही आता, यहां पर नाम तो सिर्फ दो आ रहे हैं, equity as well as liability. और लायबिलिटी का मतलब होता है प्रॉमिस, जहां हमें आउटफ्लो हो, और आउटफ्लो श्योर है क्योंकि हमने प्रॉमिस किया है। अब तू सोच के बता, थोड़ा सा ध्यान से सोच कि तुम सीए बन गए और सीए बनने के बाद तुमने सोचा यार मैं अपना खुद का सेल्फ एम्प्लॉयड अपना बिजनेस शुरू करूंगा। तुमने अपने बिजनेस में अपना पैसा लगाया, मतलब बिजनेस को पैसा दिया और तूने बिजनेस शुरू किया। कल को जाके खुदा ना करे कि तुम्हारा बिजनेस नहीं चला और तुम्हारे बिजनेस में लॉसेस हो गए, तो क्या यह बिजनेस की जिम्मेदारी है क्या कि वो तुम्हें पूरे के पूरे पैसे वापस करके दे? बात बता जल्दी। हाँ, क्या पूरे के पूरे पैसे वापस करके दे, क्या उसकी जिम्मेदारी है क्या? चलो इसमें एक और पॉइंट ऐड कर रहा हूं। तुमने सोचा मुझे बिजनेस करना है, बिजनेस करने के लिए मुझे 10 लाख रुपए की जरूरत है। 10 लाख में से तुमने बोला यार मेरे पास 3 लाख रुपए रखे हैं। गाइस इस बात को ना बहुत ध्यान से समझना, ये तुम्हारा बेसिकली क्लियर कर देगा डाउट कि लायबिलिटी क्यों नहीं होती। वो तुम्हारे पास 3 लाख रुपए हैं पर बिजनेस करना है 10 लाख रुपए से। तुमने दर्शन सर से 7 लाख रुपीस उधार लिए, तुमने दर्शन सर से 7 लाख रुपीस उधार लिए और तुमने दर्शन सर को बोला सर मैं 5 साल बाद आपको ये 7 लाख रुपीस लौटाऊंगा क्योंकि मुझे इसको अपने बिजनेस में लगाना है। अब तुम्हारे बिजनेस में 3 लाख रुपीस खुद के लगाए गए और 7 लाख रुपीस दर्शन सर के लगाए गए। क्या तुम दर्शन सर के 7 लाख रुपए को अपने बिजनेस में लायबिलिटी बोलोगे कि लायबिलिटी नहीं बोलोगे? मैं क्योंकि अभी इक्विटी पे नहीं आना चाह रहा हूं क्योंकि मैंने इक्विटी समझाया नहीं है। लायबिलिटी है कि लायबिलिटी नहीं है? क्यों सर? प्रॉमिस। और 5 साल के बाद क्या होगा? आउटफ्लो। आउटफ्लो किस चीज का? Economic in the form of cash. Cash हमारा इकोनॉमिक बेनिफिट होता है। तो दर्शन सर के 7 लाख के लोन को तुम क्या बोलोगे? जल्दी बोलो, लायबिलिटी। अब 10 लाख रुपए तुम्हारी कंपनी में आए, ये तुमने डीकेएस लोन दिखा दिया 7 लाख और तुमने अपना कैपिटल लगाया 3 लाख रुपीस का, बैलेंस शीट का 10 लाख हो गया। अब तुमने ये 10 लाख रुपए अपने बिजनेस में लगाए, जिसमें तुमने मशीन्स, लैंड एंड बिल्डिंग वगैरह खरीदा 8 लाख रुपए का, बाकी का तुमने स्टॉक खरीदा 2 लाख रुपए का। तुम्हारी बैलेंस शीट टैली, ठीक है।
यही तो बोलते हैं ना, इस 10 लाख को अपन अपनी आम भाषा में बोलते हैं सोर्स ऑफ फंड, पैसा कहां से आया। और असेट में जब हम लिखते हैं यही वाली चीज तो इसको बोलते हैं एप्लीकेशन ऑफ फंड, पैसा कहां लगाया। तो one is, the first one is your source, पैसा कहां से लाए। The second one is your application, पैसा कहां लगाया। आगे चल के मान लो तुम्हारे बिजनेस में तुम्हें लॉसेस हो गए, मैं हाइपोथेटिकल सिचुएशन ले रहा हूं, मान लो तुम्हारे बिजनेस में लॉसेस हो गए जिसकी वजह से तुम्हारी असेट्स की वैल्यूज डाउन हो गई, और तुम्हारी असेट की वैल्यूज मतलब बे-, मट-, अ, मशीन की वैल्यू, लैंड बिल्डिंग, स्टॉक कुछ खास बचा नहीं है, डेड स्टॉक बचा, तुम्हारे असेट्स की वैल्यू हो गई डाउन, वो हो गई 9 लाख रुपए। पर अभी भी डीके का लोन चल रहा है 7 लाख रुपीस का। तो एक बात बताओ, अगर तुम्हें कल को अपना बिजनेस बंद करना पड़े किसी कारणवश, क्योंकि तुम्हारे बिजनेस में लॉस चल रहा है, अगर तुम्हारे बिजनेस को तुम्हें लॉस चल रहा है और तुम्हें, तुमने डिसाइड किया कि मैं बिजनेस नहीं करना चाह रहा हूं और तुम अपने बिजनेस को क्लोज करते हो, तो आज तुम्हारी असेट्स 9 लाख रुपीस में सेल आउट होंगी। कितने में सेल आउट होंगी? और 9 लाख में जब सेल आउट होंगी तो तुम बताओ अपने आप को क्या जवाब दोगे? क्या ये जवाब दोगे कि पहले मैं अपने 3 लाख निकाल लेता हूं, डीके वीके जाए बाढ़ में? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो कि पहले तुम डीके का लोन पे करोगे, जल्दी बोलो। पहले खुद का पैसा निकालोगे कि पहले आउटसाइड पार्टी को सेटिस्फाई करोगे? जल्दी बोलो। Obviously outside party, obviously outside party को सेल करेंगे। तो अगर तुम 9 लाख में से आउटसाइड पार्टी को सेल करना, आउटसाइड पार्टी को सेटल करना चाहोगे तो इसका मतलब बाकी का कितना बचेगा? तो इसका मतलब तुमने लगाया कितना था, अब बचा कितना है? तो क्या बिजनेस की क्या लायबिलिटी होगी कि नहीं? वो तो तुम्हें 3 लाख ही वापस करेगा, कर ही नहीं पाएगा। So guys, try to understand, capital that means equity, it is not a liability of your business. हम इसको शॉर्ट में, हम इसको डेफिनेशन फॉर्म में बोलते हैं। मेरी बात ध्यान से सुनना, एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड बोल रहा हूं। अगर अभी भी नहीं सुना है ना तो अब बस एक लास्ट वर्ड सुन लो, क्योंकि अभी मैं लेक्चर बंद कर रहा हूं बस। Equity is a residual interest in the company. Residual का मतलब क्या होता है? यस, थोड़ा तेज बोलो, क्या होता है? बचा हुआ। इक्विटी और capital is nothing, it is just the residual interest of the owner in the company. Owner का कंपनी में बचा हुआ पोर्शन, मतलब आज अगर झूठ मूठ में मैं अपनी कंपनी को बंद कर दूं और सारी असेट बेच के पैसे लेके आऊं और सभी लायबिलिटीज को बांटने के बाद अंत में जो बचेगा अंत में जो बचेगा मेरा सिर्फ वही होगा, मतलब मेरे शेयर होल्डर्स के पास उस वही चीज मिलेगी, उससे ज्यादा मैं उनको पे ही नहीं कर पाऊंगा। मतलब जो शेयर होल्डर्स ने पैसा लगाया है मेरी कंपनी में कैपिटल के नाम पर, वो लायबिलिटी नहीं है, उसको हम बोलते हैं equity. And equity means residual interest in the company. Guys understood और not? Tell me guys, understood और not? So equity means residual interest. अगर तू आज एक कंपनी में पैसा लगाता है, किसी कंपनी के शेयर परचेस कर रहा है, शेयर, तो वो शेयर होते हैं इक्विटी शेयर, प्रेफरेंस भी होते हैं, मैं भी प्रेफरेंस की बात नहीं करना चाहूंगा। इक्विटी शेयर अगर तू किसी कंपनी का खरीद रहा है, पता है तू कौन है? तू उस कंपनी का ओनर है। मतलब कंपनी के लिए तुम, तुम एक लायबिलिटी नहीं हो, तुम कौन हो? रेसिडुअल इंटरेस्ट। मतलब कंपनी बोलेगी कल को हम अगर कंपनी अपनी बंद कर दी जाए तो अंत में तुम सबको लौटाया जाएगा जितना बचेगा, शायद ज्यादा बचेगा तो वो लौटाया जाएगा, अगर कम बचेगा तो वो लौटाया जाएगा। तुम लोग कंपनी के ऊपर क्लेम नहीं कर सकते हो कि हमें पूरा का पूरा पैसा वापस चाहिए। And it is called residual interest. Guys understood और नॉट? तीन बातें कौन सी पढ़ी? Assets, liabilities, equity. Asset मतलब कंट्रोल और फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट, लायबिलिटीज मतलब present obligation and outflow of economic benefits, और तीसरा equity means residual interest, residual interest in the company. Guys understood और not? Now finally I am concluding this session, but I want to tell you one thing. एक छोटा सा मुझे आपको एक मैसेज देना था। सबसे पहले अपना ये लेक्चर अभी तो कंक्लूड हो गया क्योंकि मैंने आपसे सिर्फ 20 मिनट बोरो किए थे, 20-25 मिनट, जो कि मेरे हो गए पूरे। गाइस, वो बच्चे जो मेरी क्लास, कल की क्लास में बैठे थे और वो बच्चे जो नहीं बैठे थे, दोनों के लिए एक मैसेज है। आज मेरी सुबह क्लास नहीं हुई थी, आपको पता होगा, और आने वाले 2 दिन तक मेरी क्लास नहीं रहेगी। उसका एक सिंपल सा छोटा सा कारण ये कि <laughs> चलो वो मेरे बिहाफ पे सर बता देंगे।
एक्चुअली ऐसा सिचुएशन है, जय सर के रियल सिस्टर की शादी चल रही है, so and he still here. वो एक कहते हैं teaching का पैशन क्या होता है। कल का सवेरे का क्लास लिया, यहाँ से मुंबई गए, वहाँ से फ्लाइट पकड़ के भोपाल गए, भोपाल में रात को रिसेप्शन कंप्लीट किया, सवेरे का फ्लाइट पकड़ के पूना आए 12 बजे, उसके बाद में फास्ट ट्रैक को इंट्रोडक्शन दिया। अभी ये लेक्चर के बाद सवेरे का लेक्चर कंप्लीट करेंगे, रात को वापस फ्लाइट पकड़ के भोपाल जाएंगे। ठीक है, so this is how is managing the things just for the purpose of teaching. ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल है स्मार्ट में, but is one of them. तो नेक्स्ट 2 दिन शायद सर की क्लास नहीं होगी। हमने उनको बोला था कि देखिए जमा सकते हो तो जमाइए, बट घर वाले एक बार, और उसके ऊपर भी शादी हुई तो ठीक है। So first of all thank you so much guys for watching the lecture, thank you so much. आपके 10 मिनट ज्यादा ले लिए, ये मेरे ऊपर उधार रहे, ठीक है। और thank you so much for watching. आज के लिए इतना काफी करते हैं। कल 11:30 बजे अपना टाइम, 11:30 बजे नहीं 2:30 बजे अपना टाइम। तू नंगा ही तो आया पूरा Law लेके जाएगा। थैंक यू बोलो, जोर से बोलो। किसी को शंका, कुशंका, दुर्गशंका, लघु शंका कुछ भी हो तो पूछने आ जाना, ठीक है। काफी करते हैं, बाय बाय।